हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सभी अच्छे होंगे। तो आज क्लास में हम लोग बिहार को डिटेल से पढ़ेंगे लोग। इससे पहले भी बिहार के बारे में मैंने एडुटेरिया से पूरी कंप्लीट पढ़ाया हुआ है और साथ ही साथ बहुत बार बिहार के सारे बहुत सारे सेशन आपने देखने के लिए मिला हुआ है। Bihar S C R T book में जो दिए गए वो सारी कंप्लीट मैंने पढ़ाया हुआ है। आज की क्लास में हम लोग घटना चक्र में बिहार के बारे में क्या दिया गया उसके बारे में पढ़ेंगे लोग। घटना चक्र एक किताब आता है bihar special, बिहार का तथ्य संग्रह, उसको डिटेल से पढ़ेंगे लोग। शुरू करते हैं आज के टॉपिक। सबसे पहले ऊपर में देखेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर सबसे पहला जो पॉइंट दिया गया इसमें लिखा गया कि बिहार का नामकरण कैसे हुआ बिहार। तो देखिए पहले बिहार का जो नाम था वो नाम था बौद्ध विहार। क्या नाम था? बौद्ध विहार। बाद में इसका नाम बिहार पड़ा। ठीक है, बौद्ध भिक्षु के रहने के कारण ये जगह जो था बौद्ध विहार कहा जाता था। आप लोग ये, ये सेवेंथ क्लास के इतिहास से पढ़े होंगे लोग, आधुनिक भारत का जो नहीं ये मध्यकालीन मैंने पढ़ा रहा था तो उसमें बताया था एक मिनहाजुस सिराज नाम का लेखक था, राइटर था, जिसने एक किताब लिखा था अर्ज ए बिहार। उसी ने ये शब्द का यूज किया था, विहार को बिहार बना दिया, यानी कि व को ब कर दिया था। ठीक है, आगे चलेंगे लोग। कह रहा है कि इस स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मार्च को। आखिर 22 मार्च को ही बिहार स्थापना दिवस क्यों मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 12 दिसंबर 1911 ईस्वी को जो दिल्ली दरबार हुआ, क्यों हुआ था दिल्ली दरबार? तो आप सभी पढ़े होंगे कि बंगाल विभाजन जो कर्जन किया था इसको रद्द करने की जो मांग हो रही थी, दिल्ली दरबार में इसके जो बंगाल विभाजन को रद्द करने की घोषणा किया गया। लेकिन उसी समय बिहार और बंगाल को अलग कर दिया गया, ये घोषणा की कर दिया गया। तो क्वेश्चन पूछेगा कि बिहार और बंगाल को अलग करने की या पृथक करने की जो घोषणा दिल्ली दरबार में कब हुई थी? तो 12 दिसंबर 1911 को। उसके बाद 22 मार्च 1912 को विधिवत घोषणा हो गई कि अब बिहार जो है अब बंगाल से अलग हो जाएगा। उसके बाद एक नया प्रांत के रूप में, नया प्रांत के रूप में बिहार बना कब? 1 अप्रैल 1912 को बिहार जो है एक नया प्रांत के रूप में उभर के सामने आया। फिर उसके बाद 28 मार्च को विधान परिषद की गठन की बात की गई कि बिहार में एक अलग विधान परिषद रहेगा। उसके बाद 1 अप्रैल 1936 को उड़ीसा भी अलग हो जाता है हम लोग से। फिर उसके बाद 25 अप्रैल 2000 को जो झारखंड है, झारखंड एक अलग राज्य बनाने के लिए मांग करने लगता है कि भैया हम अलग राज्य रहेंगे। ठीक है, उसके बाद से 2 अगस्त 2000 को लोकसभा, लोकसभा एवं 11 अगस्त 2000 को राज्यसभा में ये चीज़ विधेयक पास होती है। किसी की विधेयक पास हो रही है? झारखंड को अलग करने के लिए ये सब विधेयक पास हो रहा है। और विधेयक पास होने के बाद 25 अगस्त 2000 को विधेयक पर राष्ट्रपति आर के आर नारायणन की मंजूरी के बाद बिहार जो है दो भागों में बंटवारा हो गया। ठीक है, यानी कि पूछेगा कि बिहार और झारखंड की जो बंटवारा हुआ था उसमें किस राष्ट्रपति की मंजूरी के बाद हुआ था? तो आर नारायणन राष्ट्रपति जो थे, ठीक है, राष्ट्रपति के थे तो के आर नारायणन थे। तो याद रखिएगा के आर नारायणन जो थे उनकी मंजूरी के बाद बिहार और झारखंड जो है अलग हो गया। राष्ट्रपति कब मंजूरी दिए थे? 25 अगस्त को राष्ट्रपति मंजूरी दिए थे। उससे पहले 2 अगस्त को लोकसभा से पास हो गया था ये विधेयक, और 11 अगस्त को, 2 अगस्त के बाद 11 अगस्त को राज्यसभा से भी ये विधेयक पास हो गया था। ये सब 2000 की घटना बता रहा हूँ।
समझ रहे ना, 25 अप्रैल में ये शुरू हुआ था, है ना, कि विधेयक लाया गया था कि भाई साहब बिहार और झारखंड को अलग किया जाए, और फाइनली जो है 25 अगस्त को, यानी 25 अप्रैल को शुरू हुआ और 25 अगस्त को राष्ट्रपति जो है इसको साइन करके दो भागों में बांट देते हैं। उसके बाद 15 नवंबर को बिहार और झारखंड जो है नया राज्य के रूप में अस्तित्व में आया, यानी झारखंड जो है अलग हो गया 15 नवंबर 2000 को। 15 नवंबर का ही क्यों अलग हुआ? तो 15 नवंबर को बिरसा मुंडा का जन्मदिन है, इसी जन्मदिन पर, इसी डेट डेट ऑफ बर्थ पर जो है झारखंड जो है अलग हो गया बिहार से। अभी देखेंगे तो अभी प्रदेश बिहार जो है वर्तमान समय जो बिहार बचा हुआ है इसकी राजधानी जो है पटना है। उच्च न्यायालय पटना यानी हाई कोर्ट पटना है, जिसकी स्थापना 1 दिसंबर 1913 को हुआ, लेकिन उद्घाटन 3 फरवरी 1916 को। याद रखिएगा, कई बार क्वेश्चन पूछता है कि हाई कोर्ट की स्थापना कब हुआ, तो 1913 में। इसका उद्घाटन कब हुआ, तो 1916 में। 1 दिसंबर 1913 को हुआ इसकी स्थापना और उद्घाटन होता है 3 फरवरी 1916 को। क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए तो बिहार जो है तेरहवा है, ठीक है, तेलंगाना के बाद, और 2011 की जनगणना के अनुसार जो है बारहवा है, ठीक है, यानी कि अभी जो वर्तमान में क्षेत्रफल की दृष्टि के हिसाब से बारह नंबर पर है कौन, बिहार है, ठीक है। जनसंख्या की दृष्टि से देखा जाए तो तीसरा है, इससे बड़े दो राज्य है उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र, तीसरे नंबर पर बिहार आ जाता है। राजकीय भाषा हिंदी है, द्वितीय सेकंड इसकी राजकीय भाषा जो है उर्दू है। आगे आ जाइए, यहाँ लिखा है राजकीय वृक्ष, तो राजकीय वृक्ष जो है ये पीपल है, और राजकीय फूल जो है ये गेंदा है। राजकीय पशु जो है बैल है। 2013 से पहले क्या था, रीछ था, ठीक है, रीछ पशु था, अभी जो है बैल है। 2013 के बाद से बैल को राष्ट्रीय पशु बना लिया गया। राष्ट्रीय पक्षी जो है गौरैया, पहले कौन था, तो नीलकंठ या नक्ता नामक एक पक्षी था जो पहले राजकीय पक्षी हुआ करता था। क्वेश्चन पूछ सकता है कि गौरैया से पूर्व बिहार का राजकीय पक्षी क्या था, तो नीलकंठ या नक्ता। या क्वेश्चन पूछ सकता है कि बैल से पूर्व है ना बिहार का राष्ट्रीय पशु क्या था, या 2013 से पूर्व बिहार का राष्ट्रीय पशु क्या था, तो रीछ, ठीक है, याद रखिएगा। अगला देखेंगे भौगोलिक के परिदृश्य से, अक्षांशीय विस्तार 24 20 10 से लेकर 27 31 15, देशांतरीय विस्तार है तिरासी उन्नीस पचास से लेकर अट्ठासी सत्रह चालीस। ये क्या बता रहा है, तो यहाँ पर देखेंगे बिहार का मोटा मोटी, यहाँ पर एक छोटा सा रफली मैप बना लेता हूँ, ठीक है, है ना, आपको क्लियर रूप से समझ आ जाएगा। तो ये मान के चलिए बिहार अपना प्यारा प्यारा सा बिहार हो गया, ठीक है। अब बिहार में क्या रखा है कि ये बिहार बता रहा है क्या कि यहाँ पर मान के चलिए ये अक्षांश रेखा हो गया, क्या हो गया, अक्षांश रेखा। तो अक्षांश रेखा जो बिहार से जो टच किया हुआ है, जो बिहार से जो टच किया हुआ है वो अक्षांश रेखा कितना है, तो याद रखिए वो रेखा है चौबीस बीस दस, चौबीस बीस दस, और जो बाहर निकला हुआ है वो हो गया सत्ताईस इकतीस पंद्रह। तो याद रखिए पूरा इसी तरह याद रखिएगा, चौबीस बीस दस से लेकर सत्ताईस इकतीस पंद्रह, पूरा बोला जाए तो चौबीस डिग्री बीस मिनट दस सेकंड, ठीक है। लेकिन इस तरह याद रखिएगा चौबीस बीस दस, इससे याद रहता है बढ़िया से, ठीक है।
उसके बाद से सत्ताईस इकतीस पंद्रह, ठीक है, क्योंकि बीपीएससी में पूरा एग्जैक्ट डाटा दे देता है। ऐसा नहीं, बहुत सारे लोग क्या करते हैं ये याद कर लेते हैं कि 24 डिग्री से लेकर 27 डिग्री तक, ऐसा नहीं याद करना है, क्योंकि बहुत सिमिलर डाटा देता है बीपीएससी में, याद रखिएगा, पूरा एग्जैक्ट याद रखिएगा, 24 20 10 से लेकर 27 31 15 तक। उसके बाद देशांतरीय विस्तार इसको बोलते हैं, ये देशांतर रेखा और ये देशांतर रेखा, ठीक है। तो देशांतरीय जो विस्तार है तिरासी उन्नीस पचास से लेकर अट्ठासी सत्रह चालीस तक, यानी पहले तो तिरासी से अट्ठासी याद रखिएगा, पहले तो तिरासी शुरू हुआ है और अट्ठासी निकला हुआ है, तो तिरासी उन्नीस पचास से लेकर सत्तास अट्ठासी सत्रह चालीस याद रखिएगा, ठीक है। अब क्षेत्रफल देखेंगे तो चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर फैला हुआ है। लंबाई देखेंगे इसकी लंबाई तो 345 है, लंबाई माने बोले तो ये बिहार माने चले गया, तो लंबाई का रहा है 345, ये हो गया लंबाई। उत्तर से दक्षिण जो है इसकी लंबाई, यानी उत्तर से दक्षिण की तरफ में इसकी लंबाई जो है 345 किलोमीटर और इसकी चौड़ाई जो है चार सौ तिरासी किलोमीटर है। क्या है लंबाई इसका 345 है, यानी लंबाई कम है और चौड़ाई जो है इसका ज़्यादा हुआ है। बिहार की लंबाई है 345 और चौड़ाई है चार सौ तिरासी किलोमीटर, ठीक है, याद रखिएगा बिहार का लंबाई और चौड़ाई दोनों उल्टा दिया हुआ है। तो उत्तर से दक्षिण ये दिशा भी याद रखिएगा, बाय the way लंबाई चौड़ाई पूछे तो लंबाई को बताना है कि कम है और चौड़ाई ज़्यादा है, ठीक है। यानी ऐसे बिहार में देखेंगे पूरब से पश्चिम, ये पश्चिम हो गया और ये पूरब हो गया, तो चार सौ तिरासी, इसको याद करने का तरीका है चार आठ तीन, और ये लंबाई और चौड़ाई याद रखिएगा, इधर से लंबाई यानी कि उत्तर से दक्षिण तीन चार पाँच, तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर। अगला है कि शहरी क्षेत्रफल कितना है, तो एक हज़ार पंचानवे दशमलव फोर नाइन वर्ग किलोमीटर फैला हुआ है, यानी कि मान के चले तो अगर पूरी इसका क्षेत्रफल देखा जाएगा चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में मात्र एक हज़ार जो वर्ग किलोमीटर जो है ये शहरी क्षेत्र है, बाकी बानवे हज़ार दो सौ संतावन वर्ग किलोमीटर जो है ये क्या है, तो ये है ग्रामीण क्षेत्र है, ठीक है। समुद्र तल से ऊंचाई एक बार क्वेश्चन पूछा हुआ था, समुद्र तल से ऊंचाई जो है कितना है, तो एक सौ तिहत्तर फीट, लेकिन इसको मीटर में क्वेश्चन पूछ दिया था, तो एक बार याद रखिएगा बावन से तिरपन मीटर होता है, याद रखिएगा बावन से तिरपन मीटर होता है। अगर इसको देखेंगे तो याद रखिएगा समुद्र तल से ऊंचाई जो है एक सौ तिहत्तर फीट या मीटर में पूछेगा तो बावन मीटर याद रखिएगा, ठीक है। अगला देखेंगे बावन से तिरपन मीटर होता है। अगला देखेंगे सामान्य वर्षण जो होता है बारह सौ पाँच मिमी मिलीमीटर दिया है, लेकिन सेंटीमीटर में देगा तो याद रखिएगा एक सौ पच्चीस, एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस सेंटीमीटर याद रखिएगा, यानी कि 120 सेंटीमीटर लगभग देता है, 120 से 125 सेंटीमीटर देता है इसका आ, सेंटीमीटर देता है भारत का सामान्य वर्षा। लेकिन एक बार मिलीमीटर में क्वेश्चन दे दिया था बिहार बीपीएससी है ना, बारह सौ याद रखिए बारह सौ पाँच मिलीमीटर में बारिश होता है बिहार में। औसतन माना जा रहा है ऑन एवरेज वर्षा दिवस अगर माना जाए कि कितना साल भर में कितना दिन जो है बारिश होता है, तो ऑन एवरेज बावन दशमलव पाँच दिन जो है बारिश बिहार में देखने के लिए मिलता है। अगला है इसकी अवस्थिति, तो इसके बिहार भारत के पूर्व भाग में तिरासी, तिरासी डिग्री तीस मिनट से लेकर अट्ठासी डिग्री उत्तरी अक्षांश के मध्य में है।
है ना। भारत के अगर कह रहा है कि भारत के किस साइड में है, और ये भू आवाष्टिक राज्य है। आवाष्टिक मतलब भू आवाष्टिक मतलब चारों तरफ से जमीन से घिरा हुआ है। इसके उत्तर साइड में नेपाल, दक्षिण साइड में झारखंड और पूरब साइड में है, इस पूरब साइड में भी हल्का झारखंड है और पश्चिम बंगाल है, और पश्चिम साइड में उत्तर प्रदेश से घिरा हुआ है। इसका मतलब क्या कर रहा है, या मान चलिए अपना बिहार हो गया, तो ये हो गया यहाँ पर नेपाल, नेपाल के बाद उसके बाद इधर देखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा यूपी, यानी ये है पश्चिम साइड में यूपी, और ये हो जाएगा पूरब साइड में, पूरब साइड में हो जाएगा आपका वेस्ट बंगाल, और इधर साइड में आ जाएगा झारखंड आ जाएगा। एक्चुअली भी यहाँ पर देखेंगे तो थोड़ा सा ऐसे मुड़ा हुआ है, थोड़ा सा बिहार और झारखंड जो है दोनों साइड आ जाता है, यानी पूर्व में भी और दक्षिण में भी। यहाँ का रहा है कि बिहार और नेपाल के अंतर्राष्ट्रीय जो सीमा है यानी बॉर्डर लाइन है वो सात सौ उनतीस किलोमीटर है, यानी बिहार और नेपाल के बीच में बॉर्डर सीमा लाइन कितनी है, सात सौ उनतीस। एक्चुअली में सात जिला जो है बिहार और नेपाल से सटे हुए हैं। अब ये प्रमंडल देखेंगे, प्रमंडल कितना है, नौ प्रमंडल है। पटना, मगध, सारण, तिरहुत, दरभंगा, कोसी, पूर्णिया, मुंगेर और भागलपुर, ये ये सब नौ प्रमंडल जो है बिहार के। जिला अड़तीस गो है, अनुमंडल एक सौ एक है। खंड यानी विकास खंड मतलब होता है ब्लॉक जो है कितना है, तो ब्लॉक है आपका पाँच सौ चौंतीस गो। पंचायत है आठ हज़ार चार सौ छः गो। ग्राम यानी गांव है पैंतालीस हज़ार एक सौ तीन गांव है। कुल नगरीय समूह जो है चौदह गो है, नगर जो है एक सौ निन्यानवे गो है। और ये डाटा बदलते रहता है क्योंकि ये सारी चीज़ें हाल ही फिलहाल में बहुत सारे चेंज होते रहते हैं, ठीक है। तो पुलिस थाना है आठ सौ तिरपन गो। पुलिस जिला है, याद रखिए पुलिस जिला जो है कितना है, तैंतालीस गो है। और पिछले डाटा में आप लोगों ने पढ़ा था कि पुलिस जो जिला था वो था चालीस पुलिस जिला था, ठीक है। तो याद रखिएगा क्योंकि अड़तीस जिला है, पुलिस जिला जो है दो गो एक्स्ट्रा बढ़ा हुआ था बगहा साइड में जो पुलिस पुलिस जिला बढ़ा हुआ था, और ये आ, जो वाल्मीकि नगर था उस साइड में पुलिस जिला अलग बढ़ा हुआ था। महानगर एक है पटना महानगर। विधानमंडल द्विसदनीय है, विधानसभा और विधान परिषद। विधानसभा की सीटें हैं दो सौ तैंतालीस गो, विधान परिषद में पचहत्तर गो, लोकसभा में चालीस गो, राज्यसभा में सोलह गो। अनु लोकसभा में अगर अनुसूचित जाति को आरक्षित सीटें दी गई है तो छः को दिया गया है लोकसभा के लिए अनुसूचित जाति के आरक्षित सीटें। विधानसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीटें अड़तीस को दिया गया है। और विधानसभा में अनुसूचित जनजाति के लिए यानी आदिवासी के लिए दो सीटें आरक्षित किया गया है। राज्य की सीमा देखेंगे तो एक तो तीन राज्य से लगता है, यानी कि यूपी से, झारखंड से और पश्चिम बंगाल से, और एक विदेश से लगता है नेपाल से। झारखंड से जो जिला लगता है वो है कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई, बांका और कटिहार, ठीक है। ये सब जिले जो है किससे लगता है, झारखंड से लगता है। उसके बाद देखेंगे तो उत्तर प्रदेश से जो लगता है वो है कैमूर, बक्सर, आरा, सारण, सीवान, गोपालगंज, पश्चिमी चंपारण जिला जो है ये उत्तर प्रदेश से लगता है। इसको मैप से भी दिखा दूंगा अभी जस्ट आप लोगों को ताकि बेहतर रूप से समझ आ सके। उसके बाद से हाँ ना, उसके बाद देखेंगे तो पश्चिम बंगाल से कटिहार, पूर्णिया, किशनगंज, और जो और उसके बाद देखेंगे तो नेपाल से भी स्पर्श करता है। नेपाल से जो जिले है वो सात जिले हैं, पश्चिमी चंपारण है, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज है, ठीक है। ये सारे जिले को और इसको मैप के द्वारा भी दिखा दूंगा, स्पष्ट रूप से दिख जाएगा आप लोग को। भारत के कुल क्षेत्रफल का देखा जाएगा तो two point eight.
सिक्स जो है जगह छेक कर रखा हुआ है और वन जो है सेवन पॉइंट सेवन फाइव प्रतिशत, और ये जो पिछले टीआरई में क्वेश्चन जो है पूछा जा चुका हुआ है, ठीक है। अगला जलवायु है यहाँ की मानसूनी, यानी कि बारिश पर डिपेंड रहता है जलवायु। सबसे बड़ी नदी है गंगा नदी, जिसकी लंबाई जो है 445 किलोमीटर देता है, कभी कभार 425 भी देता है कहीं किताबों में, तो याद रखिएगा। सबसे गर्म कुंड है जो है ब्रह्म कुंड है, और ये जो है राजगीर में है ब्रह्म कुंड। सर्वाधिक पाए जाने वाली जो मिट्टी है ये जलोढ़ मिट्टी है, जलोढ़ मिट्टी सबसे ज़्यादा पाई जाती है। सौर प्रमुख खाद्य फसल जो है चावल है। देखिए भारत में भी चावल ठीक ठाक है, पश्चिम बंगाल में भी चावल ज़्यादा है और बिहार में भी चावल जो है ज़्यादा मात्रा में उगाया जाता है। सर्वाधिक और सबसे कम क्षेत्रफल वाला यानी सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल, सबसे बड़ा जिला पश्चिमी चंपारण, सबसे छोटा जिला शिवहर। और सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले तीन जिले क्रम से देखेंगे तो पश्चिमी चंपारण है, गया है और पूर्णिया, यानी ये सब बड़े जिले हैं, पश्चिमी चंपारण, गया और पूर्णिया। सब सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला यानी छोटा जिला में देखेंगे क्रम से तो शिवहर है, और ओकरा तंसु का बड़का अरवल है और ओकरा तंसु का बड़का शेखपुरा है, यानी ये सब जिला जो है क्या है, छोटा छोटा जिला है। आगे आते हैं लोग, आगे देखते हैं लोग। अब 2011 की जनगणना यहीं पर देख लीजिए, कुल जो जनसंख्या है वो कितना है, तो याद रखिए कुल जनसंख्या जो है दस करोड़, दस दशमलव फोर वन करोड़ है, याद रखिएगा, ठीक है। इसको याद करने का तरीका है मोबाइल की तरह याद रखिएगा, दस चालीस निन्यानवे चार सौ बावन, कैसे दस चालीस निन्यानवे चार सौ बावन पूरा एग्जैक्ट अगर दे देगा तो इस तरह याद रखिएगा, दस चालीस निन्यानवे चार सौ बावन, इस तरह याद रखिएगा। लगभग साढ़े दस करोड़ जो है बिहार की जो है जनसंख्या है 2011 की रिपोर्ट के अनुसार में। पुरुषों की जो संख्या है वो है कितना, तो याद रखिएगा जो है आपका चौवन चौवन सत्ताईस इक्यासी संतावन, ऐसे याद रखिएगा चौवन सत्ताईस इक्यासी संतावन, ठीक है। महिलाओं की जो संख्या है उनचास, उसके बाद याद रखिएगा उनचास बिरासी बारह पंचानवे, उनचास बिरासी बारह पंचानवे। देखिए इसको मोबाइल डाटा से इस तरह याद करा रहा हूँ कि मोबाइल नंबर जैसे याद किया जाता है ना उस तरह, इसलिए क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन एग्जैक्ट हूबहू देता है, ठीक है। तो याद रखिए कम से कम ये नहीं तो ये लास्ट वाला डाटा दो सौ पंचानवे, एक सौ संतावन और ये चार सौ बावन, इस तरह याद रखिएगा क्योंकि ये पकड़ने में बड़ा मुश्किल होता है, ठीक है। थोड़ा बहुत चेंज देता है ना तो गड़बड़ हो जाता है। घनत्व जो देखेंगे तो घनत्व हो जाएगा बिहार का ग्यारह सौ छः है और पूरे भारत में घनत्व के मामला में एक नंबर में है, सबसे ज़्यादा मतलब लोग यहाँ पर रहते हैं घनत्व के मामले में, ठीक है। उसके बाद जनसंख्या वृद्धि में देखेंगे तो 25 परसेंट जो है वृद्धि देखने के लिए मिला, पच्चीस दशमलव चार दो प्रतिशत जो भारत की कुल जनसंख्या का आठ दशमलव छः जीरो है। लिंग अनुपात देखेंगे तो 918 है और शिशु लिंग अनुपात में 935 है। साक्षरता दर देखेंगे तो इकसठ दशमलव आठ जीरो परसेंट है। पुरुष इकहत्तर परसेंट लोग पढ़े हुए हैं यानी इकहत्तर दशमलव दो प्रतिशत, महिला जो है इक्यावन दशमलव पाँच प्रतिशत जो है पढ़ी लिखी है। गाँव में साक्षरता दर देखा जाएगा तो उनसठ दशमलव सात आठ है, जिसमें पुरुष जो है उनहत्तर दशमलव छः सात पढ़े हुए हैं पुरुष, और यहाँ हो जाएगा महिला, ठीक है, है ना, यहाँ हो जाएगा महिला जो हो जाएगी तो चौवालीस दशमलव तीन परसेंट जो है पढ़ी लिखी है। शहरों में देखेंगे तो साक्षरता दर जो है ज़्यादा है, छिहत्तर दशमलव आठ छः परसेंट है। और वही जो महिला जो है यहाँ पर फिर महिला, दोनों महिला कर लीजिएगा, महिला जो है इकसठ दशमलव पंचानवे परसेंट जो है पढ़ी लिखी हैं, है ना, जो शहरों क्षेत्र में है जो, ठीक है। साक्षरता की दृष्टि से भारत में क्रम में देखा जाएगा तो पैंतीसवां आता है, यानी कि सबसे अंतिम जिला जो आता है, सॉरी सबसे अंतिम राज्य जो आता है, यानी राज्य और केंद्र शासित सब मिला वाला जाएंगे सब चीज़ में, तो सबसे लास्ट में आता है अपना बिहार साक्षरता का मामला, यानी सबसे पढ़ने लिखने में हम लोग सबसे पीछे है लो, नीचे से टॉप है लो, ठीक है। ग्रामीण जनसंख्या जो है अट्ठासी प्रतिशत अभी जस्ट देख लो, और शहरी जो जनसंख्या था ग्यारह परसेंट, क्षेत्रफल भी वही है और उसी तरह, और ये जनसंख्या भी उसी तरह है, ठीक है। जनसंख्या के मामले में क्या है, ग्यारह परसेंट जनसंख्या जो है क्या है शहरों का है, और अट्ठासी परसेंट जो जनसंख्या है वो गाँवों का, अट्ठासी दशमलव सात एक और इसका ग्यारह दशमलव दो नौ प्रतिशत। पटना की जो जनसंख्या देखेंगे दो हज़ार ग्यारह की रिपोर्ट के अनुसार में, तो याद रखिएगा सोलह लाख चौरासी हज़ार दो सौ बाईस जो है जनसंख्या था पटना का, और गया का तो चार लाख अड़सठ हज़ार छः सौ चौदह था, यानी सोलह लाख था पटना का और चार लाख गया का था, गया से चार गुना ज़्यादा था, ठीक है। भागलपुर का जो था वो चार लाख एक सौ सोलह, एक सौ छियालीस था, मुजफ्फरपुर का तीन लाख था, तीन लाख चौवन हज़ार चार सौ सत्तावन, चार सौ बासठ सॉरी, बिहार शरीफ का दो लाख था। और ये सब क्वेश्चन जो है पूछता है, कई बार क्वेश्चन पूछता है इन सभी जिला के बारे में। उसका बाद महानगर पटना में देखेंगे, मेट्रोपोली मेट्रोपॉलिटन महानगर पटना, तो पूरा मिला देंगे पटना को, तो आसपास के क्षेत्र मिला देंगे तो दो लाख उनच उसको कितना हो जाएगा इसका, बीस लाख उनचास हज़ार एक सौ छप्पन हो जाएगा। उसके बाद आएंगे तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला जो है वो पटना है, मुजफ्फरपुर पूर्वी चंपारण है और मुजफ्फरपुर है तीन नंबर पर, यानी कि जनसंख्या के मामला में जो है पटना एक नंबर पर है, दो नंबर पर जो है पूर्वी चंपारण यानी मोतिहारी है, मोतिहारी तो खैर मुख्यालय हो जाएगा उसका, तो पटना, पूर्वी चंपारण और मुजफ्फरपुर ये तीन जिला जो है क्या हो जाएगा आपका जनसंख्या के मामला में आगे है लोग। और सबसे न्यूनतम जनसंख्या में शेखपुरा है, सबसे कम शेखपुरा, उससे थोड़ा सा ज़्यादा शिवहर है, उसके बाद अरवल है। घनत्व के मामला में तो शेखपुरा बहुत, सॉरी शिवहर बहुत ही आगे है, अट्ठारह सौ अस्सी लोग है, उसके बाद पटना है, तब दरभंगा है। यानी कि घनत्व मतलब होता है कि जगह कम है, ज़्यादा लोग रहते हैं वहाँ पे, ठीक है। अभी छोटा जिला कौन सा था, शिवहर, शिवहर था, और लोगों को जनसंख्या वहाँ भर भर के भरा हुआ है, ठीक है। तो जगह कम है, जनसंख्या ज़्यादा है, इस वजह से घनत्व बढ़ जाता है। न्यूनतम घनत्व वाला कैमूर में है, कैमूर, उसके बाद जमुई और बांका में, यानी सबसे कम घनत्व जो है कैमूर में देखने के लिए मिलता है। सर्वाधिक लिंग अनुपात वाला जो जिला है वो है गोपालगंज, सिवान और सारण है, यानी गोपालगंज में लड़कियां ज़्यादा है, ठीक है, दस से इक्कीस यानी कि एक हज़ार लड़कों पर एक, एक हज़ार इक्कीस लड़कियां हैं, ठीक है। सिवान उसके बाद आ जाएगा नौ सौ अट्ठासी है, सारण नौ सौ चौवन है। सबसे कम जो है वो है मुंगेर में, मुंगेर में आठ सौ छिहत्तर है लड़कियों की संख्या एक हज़ार पुरुषों पर, भागलपुर में आठ सौ अस्सी और खगड़िया में आठ सौ छियासी है।
सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला जो है, यानी सबसे पढ़ा लिखा जिला जो है रोहतास है, तिहत्तर दशमलव तीन सात परसेंटेज लोग यहाँ पढ़े लिखे हैं। उसके बाद पटना है, यानी पटना से भी पढ़ा लिखा लोग ज़्यादा कहाँ है, रोहतास में। उसके बाद से भोजपुर है। न्यूनतम दर वाला जो देखेंगे तो पूर्णिया, सीतामढ़ी और कटिहार, यानी सबसे पीछे जो है पूर्णिया है, उसके बाद सीतामढ़ी और कटिहार है। सबसे पढ़ा लिखा पुरुष जो है रोहतास में और सबसे कम पढ़ा लिखा जो पुरुष जो है वो पूर्णिया में है। सबसे पढ़ी लिखी महिला में देखेंगे तो औरंगाबाद। याद रखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जिला औरंगाबाद और न्यूनतम साक्षरता वाला जिला सहरसा, ठीक है, कौन सा हो जाएगा, सहरसा हो जाएगा, ठीक है। आगे जी, अब बिहार के इतिहास को देखेंगे, बिहार के इतिहास में देखेंगे तो प्राचीन इतिहास के लिए कोई खास है नहीं, हम लोग डायरेक्ट आते लोग मध्यकालीन इतिहास से देखते लोग, मध्यकालीन नहीं आधुनिक इतिहास से देखते लोग। प्राचीन और मध्यकालीन में कुछ भी खास आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, है ना। हालांकि मैं इसको आधे घंटे का समय लगेगा, दस पंद्रह मिनट, मैक्सिमम पंद्रह से बीस मिनट लगेगा। इतिहास जो है ये प्राचीन और मध्यकालीन भी खत्म हो जाएगा। जिनको आधुनिक से देखना होगा आप थोड़ा सा आगे बढ़िएगा और देखना चालू कर दीजिएगा, ठीक है। तो क्योंकि ये जब आया तो इसको भी देख लीजिए, मोटा मोटी इसको थोड़ा बहुत देख लीजिए। प्राचीन इतिहास में देखेंगे, प्राचीन इतिहास में तो मुंगेर से मध्य पाषाण युग के अवशेष जो है प्राप्त हुए, यानी कि मुंगेर से क्या हुआ, पाषाण युग का जो है अवशेष वगैरह प्राप्त हुआ है। चिरांद यानी कि चिरांद जो है सारण जिला और चेचर जो है वैशाली जिला से नौ पाषाण युग के अवशेष प्राप्त हुए। तो याद रखिएगा मध्य पाषाण युग का जो अवशेष मिला है वो कहाँ से मिला है, तो ये मुंगेर से मिला है, जिनका जो है बीपीएससी पीटी के जो एग्जाम होगा उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। चिरांद जो है सारण जिला और चेचर जो है वैशाली जिला से मिला हुआ है, ठीक है। नौ पाषाणी काल के याद रखिएगा चिरांद और चेचर से, और मध्य पाषाण काल के जो है मुंगेर से मिला हुआ है। विदेह माधव की कहानी जो है शतपथ ब्राह्मण से मिलता है, यानी विदेह माधव जो थे वो इनकी कहानी जो है शतपथ ब्राह्मण से मिलता है, इसमें उनकी जानकारी दी जाती है। उसके बाद आगे आएंगे, इसी में देखेंगे, यहाँ देखेंगे तो लिखा हुआ है जो सदा नीरा है, सदा नीरा ये बिहार की वर्तमान गंडक नदी को पहले सदा नीरा कहा जाता था, ठीक है। सदा नीरा कहा जाता था किसको, बिहार की जो वर्तमान समय की जो गंडक नदी है इसको सदा नीरा कहा जाता था। उसके बाद आगे आएंगे, पूरी तरह से इसमें कहानी दिया गया है कि जो अग्नि ने सदानीरा के पूर्व विदेह को निवास स्थान बनाया, सदानीरा नदी को कौशल और विदेह की सीमा थी, ठीक है। तो सदानीरा जो नदी थी, बस इस पॉइंट को याद रखिएगा, कौशल और विदेह की जो सीमा थी, यानी सदानीरा जो नदी थी कौशल और विदेह जो अलग अलग जो दो क्षेत्र थे उसका बॉर्डर लाइन था। उसके बाद आएंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है कि यहाँ पर देखेंगे तो सोलह महाजनपदों में तीन महाजनपद मगध, वज्जी और अंग का जो वर्णन जो है अंगुत्तर निकाय जो कि एक बौद्ध साहित्य है, भगवती सूत्र जो कि एक जैन साहित्य, इन दोनों में मिलता है। कई बार क्वेश्चन पूछा है कि सोलह महाजनपदों की चर्चा निम्न में से किसमें है, तो अंगुत्तर निकाय में भी है, अंगुत्तर निकाय जो बौद्ध साहित्य है और भगवती सूत्र यानी कि जैन साहित्य, दोनों में ही सोलह महाजनपदों की चर्चा है। और सोलह महाजनपदों में तीन महाजनपदों के बारे में डिटेल से बताया गया है। कौन कौन से, मगध के बारे में, वज्जी के बारे में और अंग यानी भागलपुर। वज्जी जो है वैशाली वाला क्षेत्र हो गया, अंग जो है भागलपुर, और मगध जो हो गया भारत के जो दक्षिणी, सॉरी बिहार, बिहार का जो दक्षिणी जो क्षेत्र है, जहाँ से कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद वाला जो क्षेत्र आता है और ये बक्सर वगैरह वाला जो आता है और कुछ यूपी का जो क्षेत्र है, इसको मगध कहा जाता था, ठीक है। अंग जो है यहाँ लिखा भी है, अंग जो है भागलपुर और मुंगेर का जो है कुछ क्षेत्र हो गया। अंग की राजधानी जो थी चंपा थी, याद रखिएगा। बज्जी जो है, बज्जी देखेंगे तो बज्जी मगध संघ के उत्तर दिशा में आठ गणराज्यों का एक संघ था, यानी आठ गणराज्यों का संघ था जिसमें विदेह, वज्जी और लिच्छवी विशेष प्रसिद्ध था। और कई बार पता है कि दुनिया में सबसे पहले गणराज्य यहीं पर लागू किया गया था। लिखा है कि वज्जी संघ में सबसे प्रचलित लिच्छवी था, जिसकी राजधानी वैशाली था, जो कि आधुनिक, जो वर्तमान समय में आधुनिक वैशाली जनपद का जो बसाड़ गांव है वही है, ठीक है। विदेह अपने दार्शनिक राजाओं के लिए प्रसिद्ध था, इसकी राजधानी मिथिला थी। विदेह जो था इसकी राजधानी क्या थी, मिथिला थी, ठीक है। उसके बाद आ जाएंगे यहाँ पर, तो ये लिखा है कि बौद्ध संगीति जो है, और ये कब हुआ, कैसे हुआ, बहुत बार क्वेश्चन पूछता है। इसको थोड़ा सा इसको जूम आउट करते हैं, यहाँ से देखिए, इसको याद करने का बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन हमेशा आता है इससे। प्रथम बौद्ध संगीति कब, कहाँ हुआ था, तो राजगीर में, ठीक है, सब समर्पण गुफा में हुआ था चार सौ तिरासी में, ठीक है। तो याद रखिएगा प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ हुआ, राजगीर में हुआ। इसको देखिए, इसको याद करने का तरीका ये मान चलिए अपना बिहार हो गया, ठीक है। बिहार के बीच बीच से गंगा नदी निकला है, यहाँ पर है राजगीर, ठीक है, यहाँ पर क्या है राजगीर, इसको कर दीजिए एक नंबर, ठीक है। और यहाँ पर राजगीर के बाद आ जाइए वैशाली जो है, यहाँ पर वैशाली आप पढ़े होंगे कि गंगा उस पार जो है वैशाली है उत्तर साइड में, और इधर जो है आपका राजगीर है, ठीक है। तो एक नंबर हो गया, दो नंबर हो गया, तीसरा नंबर जो पाटलिपुत्र है यहाँ पर है पटना, पटना, पटना के पटना में ही पाटलिपुत्र है, ठीक है। और चार नंबर जो है काश्मीर यानी बाहर कर दीजिए, ठीक है। इस तरह याद रखिएगा, एक नंबर इधर साउथ में, एक नंबर, दो नंबर, फिर तीन नंबर और बाहर में चार नंबर, ठीक है। यानी एक नंबर यहाँ, दो नंबर यहाँ, तीन नंबर यहाँ, चार नंबर, इस तरह अगर आपको जिला मालूम होगा तो चीज़ें नहीं भूलेंगे। तो यानी प्रथम बौद्ध संगीति राजगिरी के समर्पण समपर्णिन गुफाओं में हुआ था, दूसरी वैशाली, तीसरा पाटलिपुत्रा, चौथा बौद्ध संगीति कुंडलवन काश्मीर में हुआ था। अब जो है पहला जो है चार सॉरी पहला चार सौ तिरासी, दूसरा तीन सौ तिरासी, तीसरा दो सौ संतावन और चौथा पहली सदी, यानी चार सौ तिरासी, तीन सौ तिरासी, दो सौ संतावन और पहली सदी। दो सौ संतावन को ही कहीं कहीं दो सौ पचपन भी देता है, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। तो चार सौ तिरासी, तीन सौ तिरासी, दो सौ पचपन या संतावन और पहली सदी, ये चार बौद्ध संगीति याद आया कि कहाँ पर और कब। अब इसके अध्यक्ष कौन थे, तो अध्यक्ष थे, पहले अध्यक्ष थे महाकश्यप, उसके बाद से साबक मीर, साबक या सर्वकामी जो है इन्हीं को साबक मीर भी कहा जाता है। महाकश्यप, साबक मीर, मोगलीपुत्तिस और वसुमित्र, ठीक है, वसुमित्र, ठीक है। तो कौन कौन थे? महाकश्यप, महाकश्यप के बाद से सौर्यकामी, उसके बाद से गोगली पुत्र लिखा ना, तो इसको गोगली पुत्र याद रखिएगा, ये मोगली पुत्र भी कहता है कभी कभी। तो गो, गोगली पुत्र शिवम, शिवम और वसुमित्र, महाकश्यप, साबक मीर, गोगली पुत्र, गोगली पुत्र, पुत्र शिवम और वसुमित्र, ये चार जो थे वो क्या थे? अध्यक्ष थे, या जो एक तरह से कहा जाए तो इसकी जो हेड जो थे, जो भी अध्यक्षता हो रही थी, बौद्ध संगीति हो रही थी। अब किसके राजा के शासनकाल में ये हो रहा था? तो पहला हो रहा था अजात शत्रु जो कि हर्यक वंश का था, दूसरा हो रहा था कालाशोक जो कि शिशुनाग वंश के था, तीसरा हो रहा था अशोक यानी कि मौर्य वंश के था, ठीक है। चौथा जो हो रहा था कनिष्क यानी कुषाण वंश के था। फिर से याद कीजिए, अजात शत्रु हर्यक वंश, कालाशोक शिशुनाग वंश, अशोक जो है मौर्य वंश और कनिष्क जो है कुषाण वंश के शासक था। इन इन शासकों ने बौद्ध संगीति कराया था, ठीक है। पांचवी बौद्ध संगीति की भी कई कई कबार चर्चा देता है जो कि हर्षवर्धन द्वारा कराया गया था, ठीक है, याद रखिएगा। अब महत्वपूर्ण तथ्य क्या है? तो विनय पिटक और सूत्र पिटक का संकलन हुआ, यानी कि प्रथम बौद्ध संगीति, क्वेश्चन पूछेगा किस बौद्ध संगीति में विनय पिटक और सूत्र पिटक का संकलन हुआ, तो प्रथम बौद्ध संगीति में। दूसरे में क्या हुआ? बौद्ध धर्म है ना स्थावीर और महासंगिका में विभाजित हुआ, तो बौद्ध धर्म जो है स्थावीर और महासंगिका में विभाजित हुआ दूसरे बौद्ध संगीति में। तीसरा तीसरा जो पिटक है, यानी कि पहला जो पिटक है विनय पिटक, सूत पिटक, और तीसरा जो पिटक है अभिधम्म पिटक, ये अभिधम्म पिटक को जोड़ा गया तीसरी बौद्ध संगीति में, यानी तीसरी बौद्ध संगीति में तीसरा पिटक को जोड़ा गया। पहली बौद्ध संगीति में पहले दो पिटक को जोड़ दिया गया था, विनय पिटक और सूत पिटक की संकलन कर दिया गया था, और तीसरी बौद्ध संगीति में तीसरा जो पिटक है इसका संकलन किया गया, तीसरा संगठन यानी अभिधम्म पिटक, कौन कौन सा? अभिधम्म, यानी तीन पिटक होगा, विनय पिटक, सूत पिटक और अभिधम्म पिटक। अभिधम्म पिटक को कब जोड़ा गया था? तीसरी बौद्ध संगीति में जोड़ा गया था। उसके बाद है चौथी जो बौद्ध संगीति हुआ तो उसमें क्या हुआ? तो बौद्ध धर्म हीनयान और महायान में बट गया। तो याद रखिएगा हीनयान और महायान में कब बढ़ता है? तो चौथी बौद्ध संगीति कनिष्क के समय जो है ये बढ़ जाता है, ठीक है। आगे आ जाइए, जैन धर्म को देखेंगे तो जैन संगीति जो है दो बार जैन संगीति हुई है, ठीक है। प्रथम जैन संगीति जो है पाटलिपुत्रा में, पाटलिपुत्रा में, दूसरी जो है वल्लभी गुजरात में होता है। प्रथम जो होता है 300 ईसा पूर्व होता है और दूसरी जो है पाँच सौ तिरपन ईसा पूर्व में होता है। पहला करने वाला जो था अध्यक्ष जो था स्थल स्थूल भद्र था, स्थूल भद्र है ना, स्थूल भद्र, और दूसरा जो था देवर्धि श्रमवर्षण था, ठीक है। तो यानी दूसरा देवर्धि, पहला स्थूल भद्र। पहला जो था चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में हुआ पहली जैन संगीति। और उसके बाद देखेंगे तो जैन धर्म दिगंबर श्वेतांबर में विभाजित हुआ, विभाजित होकर बारह अंगों का संपादन धर्म ग्रंथों तथा अंतिम संकलन लिपिबद्ध में किया गया, ठीक है। बस इतना याद रखिएगा, दिगंबर और श्वेतांबर में बढ़ गया। दिगंबर मतलब जो है बिना कपड़े वाला घूमने वाला, और श्वेतांबर मतलब सफेद कपड़े धारण करके घूमने वाले, ठीक है।
अब बौद्ध धर्म में देखेंगे, बौद्ध धर्म से क्वेश्चन कई बार पूछता है, तो पाँच में इनका जन्म होता है गौतम बुद्ध का, कपिल वस्तु के लुम्बिनी में, साक शाक्य कुल में, ठीक है। तो कुल पूछता है तो शाक्य कुल, जगह पूछेगा तो कपिल वस्तु के लुम्बिनी में। मृत्यु हो रही है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व ईसा पूर्व में कुशीनगर में, ठीक है, वर्तमान में जो यूपी में है। पिता जो थे वो शुद्धोधन थे, माता जो थी महामाया एवं प्रजापति जो थी प्रजापति गौतमी इनकी मौसी थी, जो इनकी पालन पोषण की बाद में। पत्नी इनकी थी बौद्ध बुद्ध की, तो उनकी पत्नी का नाम था, क्या नाम था, पत्नी थी, पत्नी का नाम था यशोधरा। क्या थी? यशोधरा। उसके बाद आगे आएंगे तो यहाँ लिखा है कि पिता जो थे, पत्नी यशोधरा हो गई, बिंबा गोप्पा और भद्रकक्षणा ये सब नाम था। उसके बाद पुत्र जो है राहुल थे, बचपन का नाम सिद्धार्थ था। क्या नाम था? बचपन का नाम सिद्धार्थ था। उनतीस वर्ष में ये गृह त्याग कर दिए, घर यानी छोड़ दिए, जिसे महाभिनिष्क्रमण कहा गया। क्वेश्चन पूछेगा कि महाभिनिष्क्रमण मतलब क्या होता है, तो गौतम बुद्ध को घर त्यागना महाभिनिष्क्रमण कहलाता है, जो कि उनतीस वर्ष में किया है। और पैंतीस वर्ष की आयु में उन्हें ज्ञान मिल गया था। इसका मतलब हुआ कि उनतीस से पैंतीस छः वर्ष लगा, तो छः वर्ष के कठोर तपस्या के बाद उनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई। वैशाख पूर्णिमा, वैशाख पूर्णिमा की रात पीपल वृक्ष के नीचे, याद रखिएगा ये पूरी एग्जैक्ट किसी देता है, बहुत सारे लोग पीपल वृक्ष याद कर लेंगे, ऐसे नहीं। वैशाख पूर्णिमा की रात थी, ठीक है, वैशाख पूर्णिमा का रात थी, पीपल वृक्ष के नीचे निरंजना नदी था, और उस नदी को पहले पुनपुन नदी, अभी पुनपुन नदी कहा जाता है, पहले निरंजना भी कहा जाता था, ठीक है। तो निरंजना यानी पुनपुन नदी के तट पर ज्ञान की प्राप्ति होती है, ठीक है। उसके बाद ही ये बुद्ध काल आए, तथागत ही ये बुद्ध काल आए। तो ज्ञान की प्राप्ति कब हो रही है? वैशाख पूर्णिमा की रात पीपल वृक्ष के नीचे निरंजना यानी पुनपुन नदी के तट पर ज्ञान की प्राप्ति हुई, जब जब ये बुद्ध कहलाने लगे। अब बौद्ध धर्म के संस्थापक इनको माना जाता है। बौद्ध धर्म में त्रि, त्रि जो रत्न है, बुद्धम, धम्मम और संघम है, यानी बंध जो है, बुद्ध, धम्म और बंध, यानी इसी को संघ कहा जाता है। उसके बाद से बौद्ध धर्म का चार आर्य सत्य है, दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध और दुख दुख निरोध गामिनी प्रति प्रतिपदा, ठीक है ना, प्रतिपदा। ये जो है मतलब कि दुख ही मनुष्य के जो है बहुत सारी इच्छाओं का कारण है, मतलब इच्छा जो है ना, है ना, या आपके आ रहा है, इसके वजह से बहुत सारे दुख आपको मिलेगा। अष्टांगिक मार्ग की बात की गई, सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, बहुत सारी चीज़ें दिया गया है। आगे आ जाइए। उसके बाद देखेंगे तो प्रत्यय समुत्याद बुद्ध के उपदेशों का सार है, यानी याद रखिएगा क्वेश्चन पूछेगा कि बुद्ध के उपदेशों का सार जो है किसमें है, तो प्रतीत्य समुत्पाद जो है बुद्ध के क्या है, उपदेशों का सार है, सार संग्रह। जैसे अभी हम लोग जो बिहार का सार संग्रह पढ़ रहे हैं लोग, जो कि ये घटना चक्र से, उसी तरह बुद्ध के जितने भी उपदेश है उसके सार को किसमें रखा गया, तो प्रतीत्य समुत्पाद एक बुद्ध के बुद्ध के उपदेशों का क्या है, सार है। और ये सभी अष्टांगिक मार्ग जो है, आठों अष्टांगिक मार्ग जो है देख सकते हैं। हालांकि क्वेश्चन अभी तक पूछा नहीं है, पूछने की संभावना बन सकती है, जैसे कि सम्यक दृष्टि, सम्यक तो समय लगेगा, याद रखिए दृष्टि, संकल्प, वाणी, है ना, कर्मांत, अजीव, व्यायाम, स्मृति और समाधि, ठीक है। अब उसके बाद महावीर को देखते हैं लोग। इसके बाद महावीर जी को जानते हैं लोग, है ना, जैन धर्म कैसे क्या हुआ। महावीर इनका जन्म जो होता है पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में होता है। कहाँ पे होता है तो याद रखिएगा कुंडग्राम, ज्ञात्रिक जो है ये कुल के थे। मृत्यु होती है इनकी पाँच सौ सत्ताईस ईसा पूर्व में। कहाँ मृत्यु होती है? पावापुरी में इनकी मृत्यु होती है। पिता जो थे इन, इनके पिता का नाम था सिद्धार्थ, माता का नाम था त्रिशला, जो भी लिच्छवी की क्या थी, राजकुमारी थी। पत्नी का नाम था यशोदा और इनकी पुत्री थी प्रियदर्शिना। और इनका जो जमाली जो इनका क्या था, इनके दामाद थे, उनका नाम था जमाली। तीस वर्ष की उम्र में इन्होंने गृह तैयार कर दिया, जबकि जो गौतम बुद्ध थे वो उन्होंने उनतीस वर्ष में किया था। बयालीस वर्ष की आयु में इन्हें कैवल्य यानी कि ज्ञान की प्राप्ति हुई, जबकि ये बारह वर्ष इनको लग गया तपस्या करने में, और गौतम बुद्ध को छः वर्ष में मिल गया था, ठीक है। उसके बाद है जुम्बिक ग्राम के निकट रिजु पालिका नदी के किनारे साल वृक्ष के नीचे इन्हें ज्ञान की प्राप्ति होती है। दोनों का कंपेयर करके याद करते रहिएगा, ठीक है। यह है जम्बिक ग्राम के निकट रिजु पालिका नदी के किनारे साल वृक्ष के पास में। आगे जी, केवल प्राप्त होने के लिए है ना केवलीन यानी कि जीन, आहारता, योग्यता है ना, जो केवल प्राप्त कर, कर लेते हैं उनको क्या कहा जाता था, केवलीन कहा जाता था, या जीन यानी विजेता, अनहर्त यानी योग्य, और निर्ग्रंथ यानी कि बंद रहित, किसी भी तरह से बंधन से रहित है, ये कहला है, ठीक है। जैन धर्म में टोटल चौबीस तीर्थंकर थे, यानी कि चौबीस भगवान थे। चौबीसवें नंबर थे महावीर जैन जी। जैन धर्म में जो त्रिरत्न हैं वो है सम्यक श्रद्धा, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। पंच महाव्रत जो है सत्य, अहिंसा, अप्रिय, आचर्य और ब्रह्मचर्य हैं। महावीर ने पांचवा ब्रह्मचर्य यानी कि जो है ये ब्रह्मचर्य जो है इसको दिया था। शेष चार जो है ये पार्श्वनाथ जो थे उनके द्वारा दिया गया था, जो तेईसवें जो जैन धर्म के गुरु थे या तीर्थंकर थे। उसके बाद आ जाइए, उसके बाद बाकी सारी सारी चीज़ें जो है इसको उतना कोई खास चीज़ देखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ मगध साम्राज्य का उत्कर्ष के बारे में दिया है कि मगध साम्राज्य कैसे कैसे उत्कर्ष हो रहा है। तो इसका एक ट्रिक है हसीन मसुकसा, हसीन मसुकसा यानी हर एक वंश, शिशुनाग वंश, कर्ण वंश, है ना, कुषाण वंश, उसके बाद से आ, उसके बाद से मौर्य वंश, नंद वंश, ये सारी चीज़ है। नंद वंश के बाद से हसीन, पहले होगा हसीन, हसीन याद रखिए हसीक नहीं, हर एक वंश, शिशुनाग वंश और नंद वंश, उसके बाद आएगा मौर्य वंश। तो ये चीज़ें लाइन बाय लाइन आएगी, उसको चीज़ों को थोड़ा बहुत देखते चलेंगे लोग। जैसे यहाँ पर आ जाइए, यहाँ लिखा है कि बौद्ध ग्रंथों के अनुसार उनके पुत्र अजातशत्रु ने उनकी हत्या हत्या कर मगध का शासन चार सौ बानवे से लेकर चार सौ साठ ईसा पूर्व तक इन्होंने शासनकाल किया। कौन? अजात अजातशत्रु अपने पिता को मारे थे। इनके पिता का नाम क्या था? याद रखिएगा बिंबिसार, यानी इनके पिता का नाम था बिंबिसार। बिंबिसार को इन्होंने मार दिया। कौन मार दिया? तो इनके बेटे अजातशत्रु। इनको पितृहंता भी कहा जाता है। उसके बाद आगे आएगा कि अजातशत्रु के अजात अजातशत्रु के शासनकाल में ही, इन्हीं के शासनकाल में ही महात्मा बुद्ध की मृत्यु हुई। कई बार क्वेश्चन पूछा हुआ है कि महात्मा बुद्ध की जो मृत्यु हुई थी किस के शासनकाल में हुआ था? तो अजातशत्रु के शासनकाल में हुआ था। इसीलिए चार सौ तिरासी में पहली बौद्ध संगीति जो है इनके मृत्यु के बाद जो है चार सौ तिरासी में पहली बौद्ध संगीति जो है राजगिरी में कराया गया था। राजगिरी में जहाँ के महाकश्यप जो अध्यक्ष बने हुए थे। उसके बाद अजातशत्रु की मृत्यु के बाद उदयन जो है मगध का शासक बना। उदयन जो क्या किया कि अपनी राजधानी जो है राजगिरी से पाटलिपुत्रा लेकर चला गया। कहाँ गया? राज राज राजधानी जो है बदल कर कहाँ लेकर चला गया? राजगीर से पाटलिपुत्र लेकर गया। कई बार क्वेश्चन पूछा है पाटलिपुत्र की स्थापना किसने किया था? तो उदयन ने किया था। पाटलिपुत्र शहर जो बसाया था। और और इससे पहले पाटलिपुत्र को सैनिक छावनी के रूप में अजातशत्रु लाया था, लेकिन पाटलिपुत्र शहर बसाया था ये उदयन ने, और पाटलिपुत्र को राजधानी भी बनाया था उदयन ने। उदयन के तीन पुत्र थे, अनिरुद्ध, मुंडक और नागदशक। आगे जी। उसके बाद आता है शिशुनाग वंश, क्योंकि हर एक वंश के बाद ये सब हर एक वंश के थे। हर एक वंश के बाद से हसीन में याद रखिएगा तो हर एक वंश, उसके बाद शिशुनाग वंश, उसके बाद नंद वंश। तो शिशुनाग वंश की स्थापना जो थे, शिशुनाग वंश जो है हर एक वंश के जो अंतिम राजा थे, अंतिम राजा का क्या नाम था? नागदशक। नागदशक का अमत्व वह काशी का राज्यपाल था। कौन था? शिशुनाग। तो शिशुनाग जो था वो नागदशक यानी कि हर एक वंश के अंतिम राजा नागदशक के क्या थे? राज्यपाल थे, और उनको ही हटा के ख़त्म करके मार के ये जो है नागवंश की स्थापना करते हैं। इसके पश्चात कालाशोक जो है, काला कालाशोक शासक बनता है, जिसके समय में दूसरी दूसरी बौद्ध संगीति होती है तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में, तीन सौ तिरासी ईस्वी में, ठीक है। उसके बाद आ जाइए, उसके बाद ये शिशुनाग वंश का जो अंतिम राजा था उसका नाम था नंदीवर्धन। इस वंश का अंतिम राजा याद रखिएगा। शिशुनाग वंश जो नागवंश था, शिशुनाग वंश था, तो उसका अंतिम राजा थे नंदीवर्धन। और नंदीवर्धन के बाद जो है नंदवंश का शुरुआत हो जाता है। महापद्मनंद जो था वो शिशुनाग के शिशुनाग का अंत कर नंदवंश की स्थापना करता है, यानी कि नंदवंश की स्थापना महापद्मनंद करता है। पुराणम इसे स्वच्छ सर्वक्ष त्रांतक कहा गया है। इससे एक छत्र एकराट भी कहा गया है। किसको? याद रखिएगा महापद्मनंद को। तो एकराट या छत्र या स्वच्छ सत्रांतक कहा गया है, ठीक है। किन्हें कहा गया है? तो याद रखिएगा महापद्मनंद को।
उसके बाद इसे शूद्र और दासी पुत्र भी सभी स्रोतों में बताया गया है। इसे पौरव, इक्ष्वाकु, पंचाल, कौरव, हैहय, कलिंग, सूरसेन, मथिक, असक, वीतिहोत्र राज्यों का शासक बताया गया है। इससे मगध साम्राज्य की सीमा गंगा घाटी के पार कर गई थी। इस वंश का जो अंतिम शासक था उसका नाम था घनानंद। उसके समय में यूनान जो आक्रमणकारी था सिकंदर, उसने आक्रमण उसी आक्रमण हुआ था। कई बार क्वेश्चन पूछा हुआ कि किसके शासनकाल में सिकंदर का आक्रमण हुआ था, तो घनानंद यानी नंदवंश के शासक घनानंद के शासनकाल में यूनान आक्रमणकारी सिकंदर का आक्रमण हुआ था मगध पर। उसके बाद आता है घनानंद के बाद जो है मौर्य वंश की स्थापना होती है, ना मौर्य वंश आता है। पुराने ग्रंथों और बौद्ध जैन ग्रंथों, कौटिल्य के अर्थशास्त्र और विदे विदेशी लेखों में मौर्य वंश की जानकारी प्राप्त होती है। एस्ट्रेबो जस्टिन ने इसे चंद्रगुप्त मौर्य को है ना सेंड्रोकोटस, जबकि एरियन और प्लूटार्क ने इसको एंड्रोकोटस कहा है। तो याद रखिएगा, स्ट्रेबो और जस्टिन ने, ये दो जो थे, इन्होंने दो इतिहासकार जो थे वो चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकोटस माना। कई बार क्वेश्चन पूछा है कि सेंड्रोकोटस कौन मानता था, जस्टिन मानता था, ठीक है। और एरियन और प्लूटार्क, प्लूटार्क के बारे में देता है कि प्लूटार्क जो है चंद्रगुप्त मौर्य को एंड्रोकोटस नाम से जानते थे। तो सेंड्रोकोटस और एंड्रोकोटस दोनों ही चंद्रगुप्त मौर्य का नाम है। तो याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछेगा कि एंड्रोकोटस सेंड्रोकोटस ये निम्न में से किस शासक का नाम है, तो चंद्रगुप्त मौर्य का नाम है। या क्वेश्चन सीधा सीधा दे दे, चंद्रगुप्त मौर्य का अन्य, अन्य किन नामों से जाना जाता था, तो सेंड्रोकोटस के नाम से भी, एंड्रोकोटस के नाम से भी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी लगाइएगा, इनमें से एक से अधिक। विलियम जोन्स जो है, इन्हें विलियम जोन्स सर्वप्रथम सेंड्रोकोटस के पहचान भारतीय ग्रंथों में वर्णित चंद्रगुप्त मौर्य से किया। यानी सबसे पहले जोन्स मतलब जाना, जोन्स जो है विलियम जोन्स जो है सबसे पहले जाना कि सेंड्रोकोटस जो शब्द लिखा गया है ये चंद्रगुप्त मौर्य के लिए ही लिखा गया है। उसके बाद से जेम्स प्रिंसेप ने 1833 से अठारह सौ चौंतीस सैंतीस के मध्य में ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि को अनुमोदित किया और प्रियदर्शी की पहचान अशोक से किया। तो जेम्स प्रिंसेप ने प्रियदर्शी किसको समझा, तो प्रियदर्शी मतलब अशोक, ठीक है, प्रियदर्शी नाम से अशोक की पहचान किया। 326 ईसा पूर्व में मकदूनिया के शासक सिकंदर भारत पर आक्रमण करता है। उसके बाद सिकंदर जो है झेलम यानी वितस्ता नदी के तट तक आ जाता है। तो याद रखिएगा झेलम का पुराना नाम वितस्ता। यहाँ का जो शासक था पोरस से युद्ध होता है और जिसे वितस्ता या हाई हाइडेस्पीज का युद्ध भी कहते हैं। कई बार क्वेश्चन पूछा है कि वितस्ता या हाइडेस्पीज की, ये हाइडेस्पीज की कई बार क्वेश्चन पूछता है कि हाइडेस्पीज की जो युद्ध है वो किसके किसके बीच में हुई थी, तो राजा पोरस और सिकंदर की सेना के साथ में लड़ाई हुई थी, ठीक है। हाँ, ब्यास नदी के तट पर सिकंदर की सेना जो है आगे बढ़ने से इनकार कर दिया। ब्यास नदी से ही नंद साम्राज्य की जो है सीमा जो आरंभ होती थी और इससे यहाँ से इसने इस नंद वंश का जो शासक था उस समय घनानंद था। सिकंदर जो है भारत में 19 महीने रहा। सिकंदर भारत में कितने रहा, तो 19 महीने तक रहा। उसके बाद आएंगे चंद्रगुप्त मौर्य से। चंद्रगुप्त मौर्य वाला जो टॉपिक है इसको बहुत ध्यान से याद रखिएगा क्योंकि इससे बहुत बार क्वेश्चन पूछता है। चंद्रगुप्त मौर्य का देखेंगे तो ये अपने गुरु चाणक्य की सहायता से घनानंद को पराजित कर 25 वर्ष की उम्र में मगध का शासक बन जाते हैं।
305 ईसा पूर्व के आसपास में सेल्यूकस निकटर से युद्ध होता है, यानी 305 में। अब ये सेल्यूकस निकटर जो था वो था सिकंदर का सेनापति था, ठीक है, थल सेना का सेनापति था सेल्यूकस निकटर। सिकंदर जब वापस लौट जाता है कि नहीं लड़ेगा युद्ध, तो ये जो है सेल्यूकस निकटर नहीं मानता और ये युद्ध लड़ने के लिए आता है। युद्ध के युद्ध उपरांत यानी युद्ध के बाद संधि होती है। चंद्रगुप्त मौर्य चंद्रगुप्त मौर्य जो है को एरिया यानी कि काबुल, आराकोसिया यानी कंधार, जड्रेसिया यानी मकरार मकरान जो था तथा पेरीपेसिया पेरीपेसी पेसदाई ये जो है हेरात, ये सब अफगानिस्तान का जगह है। याद रखिए काबुल, कंधार, मकरान, हेरात ये सब क्षेत्र जो है किनको मिल जाता है, चंद्रगुप्त मौर्य को मिल जाता है। और साथ में यूनानी राजकुमारी से चांद विवाह होता है जो कि सेल्यूकस निकटर की बेटी थी, उसका नाम था कार्लेनिया, ठीक है, उससे शादी हो जाता है किनका, चंद्रगुप्त मौर्य का। चंद्रगुप्त मौर्य जो है मौर्य के दरबार में सेल्यूकस निकटर जो है अपने एक राजदूत मेगस्थनीज को रख देता है, है ना। उसके बाद मेगस्थनीज जो है एक किताब लिखता है जिसका नाम है इंडिका, जिसमें भारत की और चंद्रगुप्त मौर्य के शासन की चर्चा उसमें दिया गया है। उसके बाद से जीवन के अंतिम समय में चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने पुत्र बिंदुसार को सत्ता सौंप कर जैन मुनि भद्रबाहु के साथ श्रवण बेलगोला कर्नाटक चले गए। वहीं पर संलेखना यानी कि उपवास उपवास विधि से प्राण त्याग कर दिया। तो चंद्रगुप्त मौर्य जो है उनके पुत्र के क्या नाम है, तो बिंदुसार। याद रखिएगा बिंबिसार और बिंदुसार दोनों में अंतर है। तो बिंदुसार थे इनके पुत्र किनके, चंद्रगुप्त मौर्य के। और खुद चंद्रगुप्त मौर्य जो थे किस जैन मुनि के साथ, याद रखिएगा भद्रबाहु जैन मुनि के साथ, यानी भद्रबाहु और स्थूल बाहु दो जैन मुनि जो काफ़ी प्रसिद्ध थे, ठीक है। तो भद्रबाहु के साथ ये निकल पड़ते हैं कहाँ पर, श्रवण बेलगोला कर्नाटक में, श्रवण बेलगोला कर्नाटक में चले जाते हैं और वहाँ पर जाकर सल्लेखना यानी उपासना विधि द्वारा ये अपनी गृह को त्याग यानी कि मृत्यु प्राप्त कर लेते हैं। उसके बाद आता है बिंदुसार, इनके पुत्र जो है ये शासन करते हैं। बिंदुसार को अमित्रघात, भद्रसेन और सिंहसेन के आदि के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इन्होंने क्या किया था, सीरिया के शासक एंटी एंटियोकस का राजदूत डाईमेकस तथा इनके समय में मिस्र के शासक टालमी द्वितीय फिलाडेल्फस का राजदूत डायनी डायनेसियस मौर्य के दरबार में आए हुए थे। यानी कि मिस्र के शासक जो है टालमी द्वितीय ने अपने राजदूत को भेजा था और सीरिया के शासक एंटियोकस ने अपने राजदूत डायमेकस को भेजा था। किनके दरबार में, बिंदुसार के दरबार में। बिंदुसार जो है लास्ट में आजीवक संप्रदाय के अनुयायी बनते हैं। अब आता अशोक का शासनकाल। अशोक के शासनकाल से कई बार क्वेश्चन लगातार आते रहते हैं। तो अशोक का अशोक जो है अपने गद्दी पर यानी सिंहासन पर चार वर्ष बाद दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में राजाभिषेक पर राजाभिषेक से पूर्व उज्जैन का राज्यपाल था। तो यानी कि याद रखिएगा राजाभिषेक से पहले वो उज्जैन का क्या था, राज्यपाल था। दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष कलिंग पर विजय प्राप्त किया। कई बार सीधे क्वेश्चन इसी तरह पूछा है कि राज्याभिषेक के आ, कितने वर्ष जो है बाद जो है कलिंग पर विजय प्राप्त किया। तो राज दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में राज अभिषेक के आठवें वर्ष, यानी राज अभिषेक जो हुआ उसके आठवें वर्ष कलिंग पर विजय किए, ठीक है। राज्याभिषेक के कितने आठवें वर्ष, राज्याभिषेक कब हो रहा है? दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में राज्याभिषेक हो रहा है और इसके आठवें वर्ष दो सौ इकसठ में। याद रखिएगा ईसा पूर्व वाली जो डाटा रहती है वो उल्टा चलती है, ठीक है। तो यानी उनहत्तर से आठ वर्ष आगे बढ़ेंगे तो इकसठ आ जाएगा, ठीक है। उल्टे तरफ से देखेंगे ईसा पूर्व की घटना है। तो ईसा पूर्व दो सौ उनहत्तर में इनकी राज्याभिषेक हो रही है और दो सौ इकसठ ईस्वी में क्या हो रहा है, इनका ये कलिंग पर विजय प्राप्त कर रहे हैं। अशोक अपने बड़े भाई सुमन के पुत्र निग्रोध से प्रवचन ने अशोक के बौद्ध धर्म अपनाया, यानी अशोक के जो बड़े भाई सुमन के पुत्र निग्रोध, निग्रोध के प्रवचन से अशोक ने बौद्ध धर्म को अपना लिया और मोगलीपुत्र से, मोगलीपुत्तस का शिष्य बन गए। मोगलीपुत्तस जो थे इनके शिष्य बन गए और इससे पूर्व अशोक जो है शैव धर्म को मानते थे, यानी शिव को, शिव के उपासक थे। बाद में ये अपने मतलब भतीजे से, इनका भतीजा जो नाम था निग्रोध, निग्रोध के, के प्रवचन से अशोक काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए और मोगलीपुत्तस के क्या बन गए, शिष्य बन गए। राज्याभिषेक के दसवें वर्ष, और ये भी क्वेश्चन हुबहू यही से ही पूछा हुआ है, राज्याभिषेक के दसवें वर्ष बौद्ध गया की यात्रा करते, और ये टी आर ई में दोनों क्वेश्चन ही पूछा हुआ है, ठीक है, याद रखिएगा। राज जो राज्याभिषेक इनका कब होता है, फिर से याद कीजिए दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में इनकी राज्याभिषेक हो रहा है। राज्याभिषेक के दसवें वर्ष, ठीक है, राज्याभिषेक के दसवें वर्ष में इन्होंने बौद्ध गया की यात्रा की और चौदहवें वर्ष यानी चौदहवें वर्ष में धम्म महा महापात्रों की नियुक्ति की। धम्म महापात्र की नियुक्ति करते हैं चौदहवें वर्ष में, यानी धर्म की रक्षा करने के लिए, धर्म का उपदेश देने के लिए, ठीक है, एक अधिकारी की नियुक्ति करते हैं। तो चौदहवें वर्ष में धर्म महापात्र की नियुक्ति होता है। दसवें वर्ष में बोध गया की यात्रा करते हैं। बीसवें वर्ष में लुम्बिनी गया, उन्हें लुम्बिनी में गए, ठीक है, और उसे वहाँ पर कर मुक्त घोषित कर दिया, यानी कि उल्विक यानी कि टैक्स वैक्स कुछ नहीं लिया जाएगा, तथा इस तथा भाग का एक बटा आठ जो है कर देता था, ठीक है। तो आ, मतलब एक तरह से टैक्स फ्री कर दिया गया। लुम्बिनी को क्यों किया गया? क्योंकि लुम्बिनी में ही आ, गौतम बुद्ध लुम्बिनी से रिलेटेड थे, इसीलिए लुम्बिनी को कर मुक्त कर दिया गया बीसवें वर्ष। याद रखिएगा लुम्बिनी को बीसवें वर्ष जो है कब के बीसवें वर्ष, तो चंद्रगुप्त मौर्य के अब जो राज्याभिषेक हुआ था दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में, उसके बीसवें वर्ष। तो फिर से ध्यान रखिए आठवें वर्ष यानी कि उनके राज्याभिषेक आठवें वर्ष कलिंग पर विजय प्राप्त करते हैं, दसवें वर्ष वो गया में जाते हैं, चौदहवें वर्ष वो धम्म महापात्र की नियुक्ति करते हैं, बीसवें वर्ष लुम्बिनी को कर मुक्त कर देते हैं। आगे आ जाइए, अब अशोक के अभिलेख देखते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ इसीलिए बताना जरूरी था। अब अशोक के अभिलेख देखेंगे तो अशोक अभिलेख देखेंगे तो सहनाजगढ़ी, सहनाजगढ़ी और मान से रहा पाकिस्तान में भी मिले हुए। पाकिस्तान का जो अभिलेख है वो खरोष्टी लिपि के, क्या खरोष्टी लिपि के। तक्षशिला और काबुल के समीप में अफगानिस्तान में भी अभिलेख मिले। जो अफगानिस्तान का अभिलेख मिले वो है अरमेइक और ग्रीक लिपि का, यानी कि इनकी जो अभिलेख थे वो खरोष्टी लिपि का, अरमाइक लिपि का, ग्रीक का, ब्राह्मी लिपि का, चारों लिपि के जो इनके अभिलेख वगैरह मिले हैं। तो अरमाइक या अरमेइक और ग्रीक लेखक जो ली लिपि के जो अभिलेख थे वो मिले हैं अफगानिस्तान से, वही खरोष्टी वाला पाकिस्तान से मिला हुआ है, ठीक है।
आगे आ जाइए। अब यहाँ देखेंगे तो बाकी शिलालेख वगैरह जो है ये लघु लेख जो थे वो ब्राह्मी लिपि के थे। यहाँ लिखा है कि अशोक के इतिहास हम इस अभिलेखों से प्राप्त होता है। अभी तक अशोक के 40 अभिलेख प्राप्त हो चुके हैं। तो याद रखिएगा अभी तक अशोक के कितने अभिलेख मिल चुके हैं, 40 अभिलेख मिल चुके हैं। अशोक के शिलालेख देखेंगे तो धौली यह उड़ीसा के पुरी जिला में, धौली जो है ये उड़ीसा का पुरी जिला में, और शहबाजगढ़ी ये पाकिस्तान पेशावर में, मानसेहरा पाकिस्तान के हजारा में है, कालपी देहरादून में है, जौनगढ़ उड़ीसा में है, सोपरा महाराष्ट्र थाने में है, एरागुड़ी आंध्र प्रदेश में है, गिरनार ये काठियावाड़ जूनागढ़ के पास में है। उसके बाद आएंगे अशोक के लघु शिलालेख देखेंगे तो रूपनाथ यह मध्य प्रदेश के जबलपुर में है, गुर्जरा मध्य प्रदेश में, भबू भबरू, इसको भबरू याद रखिएगा, भबूरी भबरू, ठीक है, भबरू ये राजस्थान के जयपुर, जयपुर जिले में है, मस्की जो है ये राज रायचूर जिले में है, और सहसराम जो है ये बिहार के शाहबाद जिले में है, ठीक है। उसके बाद यहाँ लिखा है कि तेरहवें अभिलेख में इन देशों का नाम लिखवाया जहाँ दूत भेजे गए थे। उसके बाद अगला आएंगे तो यहाँ पर देखेंगे तो सांची जो है ये मध्य प्रदेश के रायसीना जिला में है, और सारनाथ जो है उत्तर प्रदेश के बनारसी जिला में, रुमिनदेई जो है, रुमिनदेई अभिलेख जो है ये नेपाल के तराई क्षेत्र से मिला हुआ है, कौशाम्बी जो है इलाहाबाद के निकट से, निगली सागर नेपाल में, ब्रह्मगिरी जो है कैमूर के चिब्बल दुर्ग में, सिद्धपुर में यह ब्रह्म ब्रह्मगिरी से एक मील उत्तर पूर्व में स्थित है, और जतिंग रामेश्वर ये भी है, ठीक है। उसके बाद आगे आ जाइए, अब यहाँ पर देखेंगे तो अशोक के गुहा लेख देखेंगे तो अशोक जो है दक्षिण बिहार में गया जिले में बराबर नामक एक तीन पहाड़ियाँ है, उनकी दीवारों पर अशोक के लेख जो है उत्तीर्ण किए गए हैं या वहाँ से मिला है। कहाँ से मिला है तो गया जिले के बराबर नामक गुफाओं से। इन सभी की भाषा जो है प्राकृत या ब्राह्मी लिपि है। केवल दो अभिलेख है, शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा जो है लिपि ब्राह्मी न होकर खरोष्ठी है, यानी कि जितने भी मिले हैं वो प्राकृत या ब्राह्मी लिपि के जो प्राकृत तथा ब्राह्मी लिपि से अभिलेख लिखे गए थे, जो गुफा अभिलेख थे। लेकिन जो शाहबाजगढ़ी में जो है वो खरोष्ठी लिपि से लिखे गए हैं। यह लिपि दाएं ओर दाएं ओर बाएं ओर लिखे, दाएं ओर से याद रखिएगा, दाएं ओर से बाएं ओर लिखा जाता है, ठीक है, यानी कि राइट टू लेफ्ट लिखा जाता है। राइट टू लेफ्ट मतलब इस साइड से, जैसे उर्दू लिखा था ना, उर्दू उस तरह लिखा जाता है राइट टू लेफ्ट। कौन सी लिपि? खरोष्ठी। और ये क्वेश्चन पूछा हुआ था कि खरोष्ठी जो है कैसे लिखी जाती है, राइट से लेफ्ट की तरफ, यानी दाहिने से बाएं की तरफ लिखा जाता है। और ये उर्दू जैसे लिखा जाता है सेम समझिए वही, इसीलिए ये इसकी लिपि जो पाकिस्तान वगैरह साइड में ज़्यादातर मिले हैं, ठीक है, और शाहबाजगढ़ी में मिला है। उसके बाद देखेंगे तो अरमाइक जो है, अरमाइक की या ग्रीक जो है ये तो आपका अफगानिस्तान साइड में मिला हुआ है। अब अशोक के स्तंभ देखेंगे, स्तंभ के बारे में देखेंगे यहाँ पर क्या है, कौशाम्बी जो है ये इलाहाबाद के, इलाहाबाद में अकबर द्वारा इसको लाया गया था। तो कौशाम्बी अभिलेख जो है इस स्तंभ लेख को इलाहाबाद में अकबर द्वारा लेकर उठाया गया। और दिल्ली तोपरा जो है यह स्तंभ जो है प्रारंभ उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जिले में पाया गया था, लेकिन मुगलकालीन जो सल्तनत था फिरोज शाह तुगलक ने इसे दिल्ली से लाया गया, दिल्ली से दिल्ली उठाकर दिल्ली लेके आ गया, ठीक है। इस पर अशोक के सात अभिलेख उत्कीर्ण है। जो दिल्ली तोपरा अभिलेख है अशोक के, ये पहले था उत्तर प्रदेश में सहारनपुर जिला में, बाद में इसको उठा के फिरोज शाह तुगलक ने लेके आया दिल्ली। और इस पर अभी अब जो अशोक के जो अभिलेख है उस पर सात जो लेख जो है इसी पर उत्कीर्ण किए गए हैं। उसके बाद दिल्ली मेरठ जो है अभिलेख, यह स्तंभ लेख भी पहले मेरठ में था, बाद में फिरोज शाह तुगलक ने इसे दिल्ली लेके आ गया। लौरिया आर्यराज या लौरिया नंदनगढ़ का यह लेख जो है बिहार के राज्य चंपारण जिला में, और ये भी क्वेश्चन खूब पूछता है कि लौरिया अरेराज या लौरिया नंदनगढ़ जो अभिलेख है ये कहाँ है, तो चंपारण जिला में है। चंपारण के नाम से बीपीएससी जो है काफ़ी ज़्यादा फेवरेट मतलब क्वेश्चन पूछता है, ये एकदम उसको लगाव है चंपारण से, याद रखिएगा क्वेश्चन फिर पूछेगा। सैन्य व्यवस्था जो है, सैन्य व्यवस्था छः समितियों में विभक्त था, याद रखिएगा सैनिक व्यवस्था जो थी छः समितियों में बटा हुआ था। प्रत्येक समिति में पांच सैन्य विशेषज्ञ थे, जैसे पैदल सेना, घोड़ा वाला सेना, गज सेना यानी हाथी सेना, रथ सेना और नौ सेना की व्यवस्था थी। उसके बाद देखेंगे तो सैनिक प्रबंधन का सर्वोच्च अधिकारी जो था अनंतपाल कहलाता था। याद रखिएगा जो सैनिकों का प्रबंधन का जो सर्वोच्च अधिकारी था उसको अनंतपाल कहा जाता था। यह सीमांत क्षेत्र का भी व्यवस्थापक होता था। मेगस्थनीज के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य की सेना छः लाख पैदल, पचास हजार अश्वारोही यानी घोड़ा वाला, नौ हजार, नौ हजार हाथी, आठ सौ रथों से सुसज्जित अनेक जो अजय सॉरी अजय सैनिक थे, ठीक है। तो मेगस्थनीज के अनुसार कितना पैदल सेना थी, छः लाख पैदल सेना थी, पचास हजार इसकी अश्व और घोड़ा वाला सेना था। आगे जी प्रांतीय व्यवस्था देखेंगे तो प्रांतीय व्यवस्था सुचारू रूप से चलाने के लिए अनेक प्रांतों में बांटा गया था, जिसे चक्र कहा जाता था। इन प्रांतों का शासन जो है प्रतिनिधि द्वारा संचालित होता था। अशोक सम्राट अशोक के काल में प्रांतों की संख्या पाँच हो गई थी, तो यानी प्रांतों की संख्या कितनी थी, पाँच। ये पांच प्रांत थे, याद रखिएगा। मध्य प्रदेश यानी प्राची प्रांत, पाटलिपुत्र इसकी राजधानी थी। उत्तरापथ दक्षशिला, दक्षिणापथ जो था दक्षिणापथ की राजधानी स्वर्णगिरी थी और उत्तरापथ की राजधानी तक्षशिला थी। अवंती राष्ट्र की राजधानी उज्जैनी थी। कलिंग की राजधानी जो थी तोसली थी। अब चक्रों का जो प्रशासन था यानी प्रांतों का जो प्रशासन था कुमारत्य और कुमार या आर्यपुत्र नामक जो अधिकारी थे उनके द्वारा किया जाता था। पिछली बार क्वेश्चन पूछा था कि अशोक के शासनकाल में जो प्रांतों का संचालन कौन करता था, तो याद रखिएगा कुमारत्य करते थे, ठीक है, कुमारा कुमारामत्य करते थे या कुमार, या इन्हीं को आर्यपुत्र भी कहा जाता था। प्रांत जिले में विभक्त थे और जिले जिन्हें आहार या विषय कहा जाता था, और ये भी दिया हुआ सीधे सीधे आपको बिहार बोर्ड की किताबों में मिले मिल जाएगा। तो जिला को क्या बोला जाता था, आहार या विषय कहा जाता था। इनके प्रशासनिक अधिकारी जो है अधिकारी स्थानिक था, गोप जो है दस गांव की व्यवस्था करता था, गोप दस गांव की व्यवस्था करता था। अब नगर प्रशासन देखेंगे तो नगर प्रशासन तीस सदस्यों के मंडल द्वारा चलाया जा रहा था। मंडल छह समिति में बटा हुआ था। प्रथम समिति जो था उद्योग उद्योग शिल्प का निरीक्षण करता था, दूसरा विदेश विदेशियों को देखरेख करता था, तीसरा जनगणना करता था, चौथा व्यापार वाणिज्य की व्यवस्था, पांचवा विक्रम विक्रय की व्यवस्था एवं निरीक्षण, छठा बिक्री कर व्यवस्था। नगर पुलिस की जो व्यवस्था थी जिसे रक्षित कहा जाता था, रक्षित मतलब रक्षा करने वाला, यूनानी स्रोतों में वर्णित अधिकारी एग्रोनोमोलई जिला अधिकारी और एंटी एंटीनोमोई नगर आयुक्त था। याद रखिएगा नगर आयुक्त जो था उसका उसको यूनानी लोग कहते थे एंटीनोमोई, और एग्रोनोमोई जो है जिला अधिकारी को कहा जाता था। ठीक है, अशोक के परवर्ती मौर्य सम्राट मगध साम्राज्य के महान मौर्य सम्राट जो है अशोक की मृत्यु दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व में हो गई। अशोक के उपरांत अगले पांच दशक तक उसके निर्बल उत्तराधिकारी जो है शासन चलाते रहे। अशोक के उत्तराधिकारी जो थे अशोक की मृत्यु के बाद मौर्य साम्राज्य के पश्चिमी और पूर्व भागों में बढ़ गया। उसके बाद 180 ईसा पूर्व के पश्चिमी भाग पर बैक्ट्रिया और यूनानियों का पूर्ण अधिकार हो गया। पूर्व भाग पर दशरथ का राज्य था। अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ की हत्या उसके सेनापति पुष्यमित्र ने कर दी और इससे मौर्य साम्राज्य समाप्त हो गया। क्या हो गया? मौर्य साम्राज्य जो है पूरी तरह से समाप्त हो गया। यानी कि मौर्य साम्राज्य का अंतिम जो शासक था उसका नाम था बृहद्रथ की हत्या उसका सेनापति पुष्यमित्र ही ने कर दिया। और पुष्यमित्र ने शुंग वंश की स्थापना किया। तो पुष्यमित्र शुंग ने क्या किया? शुंग वंश की स्थापना कर दिया बृहद्रथ की हत्या करके। उसकी उपाधि सेनानी थी। इसने यवन आक्रमण को विफल किया। आगे जी, उसके बाद यहाँ लिखा है कि इसके बाद इसका पुत्र अग्निमित्र शासक बनता। अग्निमित्र और मालविका की कहानी कालिदास कालिदास के जो मालविका का मित्रम नामक एक नाटक में इसकी रचना की गई है। और उसके बाद कर्ण वंश की स्थापना होती है। कर्ण वंश की नींव डालता है कौन? देवभूति के पुत्र वसुमित्र जो है, वसुमित्र कर्ण वंश की जो नींव डालता है। उसके बाद से सुशर्मा इस वंश का आखिरी शासक था। उसके बाद कुषाण का शासन आता है। कुषाण ने पाटलिपुत्र का विजय अश्वघोष में को अपने साथ ले गया, यानी कि कुषाण जो क्या किया, पाटलिपुत्र विजय किया और विजय करने के बाद अश्वघोष को अपने साथ लेकर चला गया। कुषाण साम्राज्य के बाद पटना पर लिच्छवियों का शासन रहा। उसके बाद गुप्त वंश का शासन आता है। गुप्त वंश भी शासन करते हैं। गुप्त वंश देखेंगे तो कुमार गुप्त जो है बिलसड़ स्तंभ अभिलेख और स्कंद गुप्त भीतरी जो अभिलेख है, इस वंश का पहला शासक था श्रीगुप्त। यानी गुप्त वंश का जो पहला शासक था, बस इतना याद रखिएगा, श्रीगुप्त। और इनकी उपाधि थी महाराज, ठीक है, महाराज की उपाधि थी।
इनके जो उत्तराधिकारी थे उनका नाम था घटोत्कच, ठीक है। तो घटोत्कच जो है यानी श्रीगुप्त के बाद कौन बनता है, पहला शासक के बाद घटोत्कच बनते हैं। चंद्रगुप्त के जो है पहला प्रथम पहला शासक माना जाता है जो व्यवस्थित ढंग से, यानी कि अगर गुप्त वंश की वास्तविक संस्थापक माना जाता है तो चंद्रगुप्त प्रथम को, जिन्हें महाधिराज की उपाधि दी गई दी गई उनको। लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से इनका विवाह होता है। राज अभिषेक वर्ष 319 ईस्वी में गुप्त संवत शुरू किया गया, यानी राज अभिषेक के जो वर्ष था 319 से गुप्त संवत का शुरू किया गया। समुद्रगुप्त को देखेंगे तो समुद्रगुप्त के सिक्कों पर प्राण क्रमांक पराक्रमांक के अप्रतिरथ थे, व्याघ्र पराक्रम सर्वास सर्वाजकता आदि उपाधियों का प्रदान किया गया था। और इन्हें भारत का नेपोलियन भारत का नेपोलियन इस इनको किसने कहा था, तो इतिहासकार स्मिथ ने इनको कहा था। याद रखिएगा समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा गया है, किसने कहा था, तो स्मिथ ने कहा था। यहाँ लिखा है कि विजित क्षेत्रों में समुद्रगुप्त ने केवल अधिराजत्व का दावा किया, उसकी नीति ग्रहण मोक्ष अनुग्रहण की थी। इनके जो राजकवि थे उनका नाम था हरिसेन। याद रखिएगा समुद्रगुप्त की जो प्रशस्ति की रचना जो है संधि विग्रही का, ये इनके राजकवि हरिसेन द्वारा लिखा गया है। तो समुद्रगुप्त की जो राजकवि थे नाम था हरिसेन, और इनकी जो प्रशस्ति थी उसके उस, जो लिखा गया है उसका नाम है संधि विग्राहक, संधि विग्राहक। चंद्रगुप्त के उसके बाद देखिएगा चंद्रगुप्त जो है देवराज, देव देवगुप्त, देवश्री, विक्रमादित्य आदि उपाधियों से जाना जाता है। इसने ध्रुव देवी से विवाह किया। दिल्ली के महरौली का जो लौह स्तंभ है चंद्र चंद्र शासक द्वारा सिंधु के पास से बाहलिकों और पूर्व बंग शासकों का विजय का इस पर वर्णन दिया गया। यानी बस इतना याद रखिएगा चंद्रगुप्त के और चंद्रगुप्त के बारे में चर्चा दिल्ली के महरौली नामक लौह स्तंभ में दिया गया है। इनकी पुत्री के नाम था प्रभावती का विवाह जो हुआ वाकाटक नरेश से रुद्रसेन से रुद्रसेन द्वितीय से किया गया था। चीन के शासक जो है फायान इनके समय में आता है और वह चौदह वर्ष तक भारत में रहता है। तो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में ही चीन के शासक फायान आता है और ये चंद्रगुप्त द्वितीय थे, ठीक है। इनके दरबार में नवरत्न भी थे। नवरत्न में से थे कालिदास, धन्वंतरी, क्षणनक, अमर सिंह, शंकु, बेताल भट्ट, उसके बाद से घटकर्पक, वराहमिहिर, वरु वरुरुचि विद्वान थे। इसमें वराहमिहिर, धन्वंतरी, अमर सिंह, कालिदास, इनके बारे में खूब क्वेश्चन पूछता है, याद रखिएगा। ये किसके दरबार में थे नवरत्नों में से शामिल? तो चंद्रगुप्त मौर्य के यानी चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में थे। उसके बाद आएंगे तो कुमार गुप्त का प्रथम जो है, कुमार गुप्त प्रथम, कुमार गुप्त प्रथम देखेंगे तो मंदसौर अभिलेख में इनके बारे में चर्चा देता है। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना जो है इसी काल में हुआ था। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया था? चंद्र कुमार गुप्त ने किया था।
अब आएंगे स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त के बारे में क्या चर्चा देता है, तो जूनागढ़ अभिलेख से पता चलता है कि स्कंदगुप्त जो है हूणों के आक्रमण को विफल कर दिया और सुदर्शन झील जो है, सुदर्शन झील जो चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा निर्मित किया गया था, इसको पुनर् पुनर्द्वार किया था किसने, स्कंदगुप्त ने। इसको, इनको कोहोम अभिलेख में शकादित्य भी कहा गया है। इसमें चीन में अपना राजदूत को भेजा था। अब ये गुप्त काल के बाद चीनी यात्री सुंगुंग ने भारत में यात्रा की। ह्वेनसांग भी भारत में आता हर्षवर्धन के शासनकाल में। उसके बाद आइए पाल वंश को देखेंगे तो पाल वंश जो है गोपाल को माना जाता है इसके संस्थापक जो है, और गोपाल ने औदंतपुरी विश्वविद्यालय और औदंतपुरी महावीर और विश्वविद्यालय की स्थापना किया जो नालंदा में, यानी कि बिहार सिर्फ नालंदा जिला में है। अब आएंगे धर्मपाल। धर्मपाल का देखेंगे तो धर्मपाल से क्वेश्चन पूछता है, याद रखिएगा धर्मपाल से बहुत सारे क्वेश्चन पूछता है। जैसे कि क्वेश्चन पूछेगा आपका क्वेश्चन यहाँ पे आ जाएगा कि विक्रमशिला महाविहार या विश्वविद्यालय सिल्क सिटी के नाम से प्रसिद्ध भागल भागलपुर जिले में शहर के लगभग 50 किलोमीटर पूर्व में अंतिचक गांव में स्थित है। ठीक है, तो विक्रमशिला जो विश्वविद्यालय है इसकी स्थापना जो है कौन करता है, तो याद रखिएगा धर्मपाल करते हैं, और धर्मपाल करते हैं। वही उदंतपुरी विश्वविद्यालय पाल वंश के शासक गोपाल करते हैं। उसके बाद आगे आ जाएंगे लोग। उसके बाद देवपाल थे, देवपाल के बाद महीपाल। महीपाल जो है, महीपाल के समय ही राजेंद्र चोल चोल ने आक्रमण किया। उसके बाद से आएंगे यहाँ पर रामपाल है, रामपाल रामपाल के बाद कर्नाट वंश आ जाएगा। कर्नाट वंश के जो संस्थापक है वो है नान्यदेव। बस इतना इधर के कर्नाट वंश के संस्थापक नान्यदेव थे। नान्यदेव के समय ही बख्तियार खिलजी ने बिहार पर आक्रमण किया। कई बार क्वेश्चन पूछेगा कि किस वंश के समय में बख्तियार खिलजी ने बिहार पर आक्रमण किया था, तो उस समय वंश था कर्नाट वंश और शासक थे नान्यदेव। उसी समय बख्तियार जो खिलजी है नालंदा विक्रमशिला जैसे बिहारों को क्या कर दिया, वो ध्वस्त कर दिया, खत्म कर दिया। अब आते हैं मध्यकालीन को देखते हैं। मध्यकाल में जो है आपको ज़्यादा बड़ा नहीं दिखेगा, उसके बाद डायरेक्ट ये आधुनिक काल शुरू हो जाएगा, एक पेज का है। ठीक है, मध्यकाल बहुत ही छोटा है इसमें टॉपिक। बख्तियार खिलजी जो है ग्यारह सौ बानवे से बारह सौ छः तक बिहार पर आक्रमण किया। कुतुबुद्दीन ऐबक का क्या था ये याद रखिएगा, सेना कमांडर था। तो क्वेश्चन पूछेगा बख्तियार खिलजी कौन था, तो कुतुबुद्दीन ऐबक का क्या था, सेना कमांडर था। इसकी मृत्यु हो जा रही है बारह सौ छः में। बारह सौ पच्चीस ईस्वी में इल्तुतमिश ने बिहार पर आक्रमण किया था। तो इल्तुतमिश जो है बिहार पर आक्रमण कब करता है, बारह सौ पच्चीस में, और बख्तियार खिलजी ग्यारह सौ सत्तानवे में ही कर दिया था। बिहार में तुर्कों का जो वर्चस्व है वो तेरह सौ चौबीस में गयासुद्दीन तुगलक के आक्रमण के बाद कायम रहा। उसके बाद नीचे जाइए, चौदह सौ पंचानवे से छियानवे के आसपास में सिकंदर लोदी ने दरिया खान नुहानी को बिहार का राज्यपाल नियुक्त किया था। तो बिहार का राज्यपाल नियुक्त किया गया था किनको? दरिया खान नुहानी को। पंद्रह सौ छब्बीस में बाबर ने पानीपत के दूसरे युद्ध में इब्राहिम लोदी को परास्त कर दिया। तो जो पानीपत की जो लड़ाई हुई थी, है ना, पानीपत का पहला जो युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस में, और दूसरा पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था, ठीक है, और तीसरा सत्रह सौ इकसठ में हुआ था। तो पहला जो युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस में, ये बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ, जिसमें इब्राहिम लोदी को मार दिया गया। शेर शाह का जन्म जो है पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में, बचपन का नाम फरीद खां और पिता का नाम था हसन खां, सासाराम के जागीरदार थे। शिक्षा इनकी हुई थी जौन जौनपुर में हुआ था शिक्षा शेर शाह का। बरा खान लोहानी ने, बरा खान लोहानी ने शेर शाह को जो है फरीद खां को मतलब शेर शाह की उपाधि दिया था। जो फरीद खां बचपन में जिनका नाम था, बाद में शेर शाह सूरी नाम रखा है, ये बहार खान ने रखा था। मोहम्मद शाह के मृत्यु के बाद जो है आ, उनकी विधवा, मोहम्मद शाह की मृत्यु के बाद उनकी विधवा जो बीबी थी दूदू बेगम, उनके उनसे शेर खान ने क्या कर लिया, विवाह कर लिया। उसके बाद आएंगे यहाँ पर देखेंगे ये चौसा का युद्ध जो है हुमायूं, जो चौसा का युद्ध जो होता है वो पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में शेर शाह सूरी और हुमायूं के बीच में होता है। और एक और युद्ध होता है पंद्रह सौ चालीस में बिलग्राम का युद्ध, दोनों युद्ध में हुमायूं की हार होती है। उसके बाद से शेर शाह सूरी का शासन शुरू हो जाता है। यहाँ पर चौसा, ये बिलग्राम या कन्नौज की जिसको पंद्रह सौ चालीस कहा जाता है। उसके बाद देखेंगे तो पंद्रह सौ पैंतालीस ईस्वी में, डायरेक्ट याद रखिएगा, पंद्रह सौ पैंतालीस में कालिंजर अभियान में घायल हो गया था। कालिंजर किला को तोड़ने के चक्कर में शेर शाह सूरी जो है खुद ही घायल हो गया। उसके बाद आएंगे आगे देखेंगे, इसने रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू किया, रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू किया और इसने क्या किया कि चांदी का रुपया चलवाया, चांदी का रुपया चलवाया था, कौन चलाया था तो याद रखिएगा शेर शाह सूरी चलवाया था। अब्बास खां सरवानी इसके इसकी जीवनी लिखे हुए, तो क्वेश्चन पूछेगा शेर शाह का जीवनी किसने लिखा था, तो अब्बास खां सरवानी ने, अब्बास खां सरवानी ने इसकी जीवनी लिखा। सासाराम में इसकी मकबरा, यह मकबरा कृत्रिम झील के मध्य यानी एक झील बनाया गया, उसके बीच में मकबरा बनाया गया, अष्टकोणीय आकार का लाल अलुआ नहीं बलुआ पत्थर, लाल बलुआ पत्थर से बनाया गया। इसका पुत्र जो था जलाल खां, जलाल खां इस्लाम खां के नाम से शासक बना, यानी पुत्र का नाम था जलाल खां, जो कि इस्लाम खां के नाम से पुत्र शासक बनता है। पंद्रह सौ चौहत्तर पचहत्तर में बिहार जो बिहार जो है मुगल साम्राज्य के अधीन मतलब उसमें शामिल हो गया। औरंगजेब का जो औरंगजेब ने अपने जो उसका पोता था अजीम, अजीम को बिहार का सूबेदार बनाया। उसके बाद पटना का नाम अजीमाबाद रख दिया गया था। तो याद रखिएगा औरंगजेब का जो पोता था उसने अजीमाबाद उस पटना का सूबेदार बना, मतलब बिहार का सूबेदार बना, और बिहार का सूबेदार बनने के बाद पटना का नाम अजीमाबाद रख दिया।
फर्रुख सियर फर्रुख सियर का राज्याभिषेक पटना में हुआ था। क्वेश्चन पूछा हुआ है कि किस मुगल बादशाह का जो राज्याभिषेक जो है पटना में मतलब बिहार में हुआ था, तो फर्रुख सियर का। उसके बाद पंद्रह सत्रह सौ एक ईस्वी में औरंगजेब ने मुर्शिद कुली खान को बंगाल, बिहार, उड़ीसा का सूबेदार नियुक्त कर दिया था। चार में बंगाल की राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद को स्थानांतरित कर दिया गया, यानी कि इस बंगाल की राजधानी पहले ढाका थी, बाद में मुर्शिदाबाद लेकर चला गया लोग, ठीक है। उसके बाद गिरिया के युद्ध के बाद अलीवर्दी खान नवाब बनता है। गिरिया के युद्ध के बाद कौन नवाब बनता है? अलीवर्दी खान, वह अंतिम शक्तिशाली नवाब था। उसके बाद छप्पन में सिराजुद्दौला बनता है, अलीवर्दी खां का नाती, बंगाल का नवाब, जो कि तेईस जून सत्रह सत्तावन को जो प्लासी की लड़ाई होती है अंग्रेजों के बीच में और सिराजुद्दौला के बीच में, उसमें हार हो जाता है। अट्ठाईस जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी को मीर जाफर जो है बंगाल का अगला नवाब बनता है। उसके बाद आ जाते हैं आधुनिक काल को देखना शुरू करते हैं। यहाँ से बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसको मिस नहीं कीजिएगा। इस टॉपिक को थोड़ा डिटेल से पढ़ा जाएगा क्योंकि इससे क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन आने की संभावना बन रही है, ठीक है। तो इसको ध्यान से पढ़ते हैं लोग। बिहार में जो पहले डच जो है, पहली बार जो अंग्रेज जो है भारत में, बिहार में आते हैं, डच वाले आते हैं। वर्तमान जो कॉलेज है पटना कॉलेज जो है उसका उत्तरी जो भाग है वो डच द्वारा ही बनाया गया था। तो यहाँ लिखा है पटना कॉलेज जो है वो कलेक्ट्रेट डचों की अफीम कोठी, अफीम की कोठी होती हुआ करती थी। सूती वस्त्र, अफीम और नील की आदि के लिए जो है यहाँ पर बिहार से लोग अंग्रेज जो है निर्यात वगैरह करते थे। 1760 ईस्वी में मीर जाफ़र के स्थान पर मीर कासिम जो है बंगाल का जो नवाब बनता है, मीर जाफ़र के बाद उसका जो दामाद था मीर कासिम वो नवाब बनता है। और उसने तिरसठ में उसने क्या किया, मीर कासिम ने मीर कासिम को हटाकर पुनः फिर मीर जाफ़र को नवाब बना दिया जाता है। यानी कि साठ में जाफ़र को हटा के कासिम बनता है और कासिम को फिर हटा के तिरसठ में जाफ़र को फिर पुनः बना दिया जाता है। उसके बाद सत्रह सौ तिरसठ में, यहाँ उन्नीस सौ नहीं होगा, सत्रह सौ तिरसठ ही होगा, उन्नीस जुलाई सत्रह सौ तिरसठ में कासिम को एडम्स ने कारवा के युद्ध में पराजित किया। कासिम को एडम्स के युद्ध में किसने, कारवा के युद्ध में, तो कारवा के युद्ध किसे किसके बीच हुआ था, तो मीर कासिम और एडम्स के बीच में। और इसके बाद जो है गिरिया उधोनाला युद्ध में भी उसने पराजित हुआ। बाईस तेईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी को, तेईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को मीर कासिम, अवध का नवाब शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट जो शाह आलम द्वितीय था, उसने तीनों मिलकर एक युद्ध लड़ा जिसको बक्सर का युद्ध भी कहा जाता है ना। आप आप लोग को पढ़ाया हूँ, जो भारत का आधुनिक इतिहास पढ़ा रहा था उसमें बक्सर के युद्ध जो है मेजर हेक्टर मुनरो द्वारा पराजित किया गया, यानी हेक्टर मुनरो लड़ा था तेईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी को। मीर के मीर कासिम था अवध का जो बंगाल का नवाब तो मतलब था, इस ये तो बन चुका था, इसका जो ससुर था मीर जाफर उसको बना दिया गया था। ये तिरसठ तक यही था, तिरसठ से मीर का मीर जाफर फिर पुनः बन गया था नवाब। इसने इसकी वजह से उसने तेईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी को अवध के नवाब शुजाउद्दौला के साथ मिलकर और शाह आलम द्वितीय के साथ मिलकर इसने युद्ध लड़ा, बक्सर की लड़ाई, जिसमें हार गया। अंग्रेज की तरफ से कौन लड़ रहा था? हेक्टर मुनरो लड़ रहा था। 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को इलाहाबाद की संधि होती है और इसके तहत 26 लाख रुपए, इसके तहत क्या हुआ कि 26 लाख रुपए में यहाँ पर देखिएगा तो वार्षिक भुगतान के बदले ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा जो है ये मिल जाता है, शासन मिल जाता है। कितने रुपए के बात की गई थी? 26 लाख रुपए की बात की गई थी, ठीक है। उसके बाद आगे आते हैं तो लिखा है प्रमुख विद्रोह। तो रॉबर्ट क्लाइव यानी क्लाइव के काल में मुंगेर और इलाहाबाद के सैनिकों ने विद्रोह किया था, जिसे श्वेत विद्रोह कहा जाता है। तो याद रखिएगा ये श्वेत विद्रोह क्या है? तो इलाहाबाद के सैनिकों ने विद्रोह किया जिसे श्वेत विद्रोह कहा जाता है रॉबर्ट क्लाइव के शासनकाल में। साठ और इकसठ में नील विद्रोह हुआ था। क्या हुआ था? नील विद्रोह साठ इकसठ में। क्वेश्चन पूछता है कि नील विद्रोह कब हुआ था? मोस्टली लोगों को समझ आता है कि जो 1917 ईस्वी में गांधी जी आए थे बिहार में वो है, तो 1960 में भी नील विद्रोह हुआ था, याद रखिएगा। वहाबी आंदोलन जो है, ये वहाबी आंदोलन के प्रवर्तक जो था अब्दुल वहाब, जिसने भारत में सर सैयद अहमद बरेलवी की लोकप्रिय के नाम से, मतलब इस नाम से लोकप्रिय थे। पटना में इससे वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र रहा। फराजी आंदोलन हाजी सैयदुल्लाह इसके प्रमुख नेता थे फराजी आंदोलन के, और ये इसका भी केंद्र जो था यानी कि फराजी आंदोलन या आपका वहाबी आंदोलन, दोनों का ही केंद्र बिंदु जो था पटना था। वहाबी आंदोलन के बस नेता थे, याद रखिएगा, बरेलवी जी, सर, सैयद अहमद बरेलवी, और फराजी आंदोलन के जो नेता थे हाजी शरीयतुल्लाह थे। और नोनिया विद्रोह जो है ये सोरा उत्पादकों से जुड़ा हुआ है। सोरा उत्पादक मतलब जिसे बारूद बनाया जाता है तो उसको बारूद उत्पादन करने वाले को नोनिया कहा जाता था, और इन्होंने इसके खिलाफ में विद्रोह किया था क्योंकि रकम जो है बहुत कम मिलता था, ठीक है, तो इसीलिए नोनिया विद्रोह हुआ, सोरा उत्पादक से जुड़ा है। लोटा विद्रोह जो है ये जो मुजफ्फरपुर जेल के जो कैदी थे उन्होंने ये विद्रोह किया था, लोटा विद्रोह। लोटा मतलब कि पहले जो था वो मिट्टी के लोटा दो दिया जाने लगा, पहले पीतल का लोटा था और बाद में मिट्टी का घड़े वाला लोटा दिया जाने लगा, जिसके कारण विद्रोह उन्होंने कर दिया। यहाँ पर देखेंगे तो सत्रह सौ सड़सठ, सत्रह सौ की जगह इसको उन्नीस सौ नहीं होगा, सत्रह सौ सड़सठ से देखेंगे सत्रह सौ सड़सठ में, सड़सठ से सतहत्तर के बीच में जो है ढाल विद्रोह होता है। क्या होता है? ढाल विद्रोह, ठीक है। यहाँ पर देखिए पूरे डिटेल में इसको ढाल विद्रोह होता है, जो कि क्षेत्र है सीभू, राजा थे जगन्नाथ ढाल, रघुनाथ महतो, बाकी से तो जगन्नाथ ढाल के बारे में देता है क्वेश्चन। तो ढाल विद्रोह कब हुआ था? सत्रह सौ सड़सठ में, उन्नीस सौ नहीं होगा, सत्रह सौ सड़सठ से सतहत्तर के बीच में। अब उनहत्तर से आठ सौ अठारह सौ पाँच में चुआर विद्रोह होता है। उसके बाद से सत्तर से इकहत्तर के बीच में चेरो विद्रोह होता है पलामू में, ठीक है। पलामू के राजगद्दी पर जो है इसकी विशेषता क्या हुई कि राजगद्दी पर कब्जा करने के लिए गोपाल राय पलामू का राजा घोषित होते हैं। अब भोगता विद्रोह ये भी पलामू में होता है तो इकहत्तर में। बहत्तर से तिहत्तर के बीच में घटवाल विद्रोह, हाजी जो हजारीबाग है वहाँ पर। बहत्तर से लेकर बिरासी तक पहाड़िया विद्रोह जो संथाल परगना में होता है, जगन्नाथ देव और रानी सर्वेश्वरी जो है ये युद्ध लड़ती हैं।
नेतृत्व करती हैं। और उसके बाद से सत्रह सौ चार से देखेंगे, सत्रह सौ चौरासी से लेकर पचासी के बीच में तिलका विद्रोह होता है, तिलका विद्रोह होता है, याद रखिएगा। सत्रह सौ चौरासी से पचासी के बीच में कौन सा युद्ध होता है? तिलका विद्रोह। राजमहल वाले क्षेत्रों में जो तिलका मांझी जी इन्होंने लड़ा हुआ था, इस ये नेतृत्व कर रहे थे। इन्हें आदि विद्रोह भी कहा जाता है। इन्हें क्या कहा जाता है? आदि विद्रोह भी। अठारह सौ उन्नीस ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने पलामू को अपने प्रत्यक्ष शासन के अंतर्गत चलाया। उसके बाद से देखेंगे तो उन्नीस अठारह सौ बीस और इक्कीस में हो विद्रोह होता है, कोल्हान पोटो सरदार इसके नेतृत्व करता थे। इकतीस बत्तीस में कोल विद्रोह होता है और बत्तीस से तैंतीस के बीच में भूमिज विद्रोह होता है, याद रखिएगा भूमिज विद्रोह गंगा नारायण जी इसके नेतृत्व करते हैं। बड़ा भूमिज विद्रोह, बड़ा भूमि जो क्षेत्र है वहाँ पर होता है, वीरभूमि वाला जगह पर। पचपन और छप्पन में संथाल विद्रोह होता है, संथाल परगना में सिंधु कानू चांद भैरव ये चारों भाई थे और ये संथाल, इसे संथाल हुल भी कहा जाता है, याद रखिएगा संथाल हुल कहा जाता है। हुल शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है विद्रोह या बगावत, यानी कि संथाल हुल या संथाल विद्रोह भी कहा जा सकता है, ठीक है। उसके बाद आगे आ जाएंगे, यहाँ पर देखेंगे जो भूमिज विद्रोह था, भूमिज विद्रोह इसको गंगा नारायण हंगामा भी कहा जाता है, जो कि अठारह सौ बत्तीस से तैंतीस में हुआ था, बड़ा भूमि वीरभूमि वाले क्षेत्रों पे। उसके बाद आएंगे तो सरदारी लड़ाई जो हुई थी छोटा नागपुर के कोल विद्रोह में हुआ था, ठीक है। आगे आ जाइए, खरवार आंदोलन जो है संथाल परगना भागीरथी मांझी जो है इनके नेतृत्व में हुआ था खरवार आंदोलन। सहा सहाउर आंदोलन जो है ये इसको लाल लाल बाबा द्वारा किया गया था, याद रखिएगा। सफाहोर जो विद्रोह जो है ये आंदोलन जो है लाल बाबा द्वारा किया गया था, लाल हेम्ब्रम यानी लाल बाबा द्वारा। यह आंदोलन खरवार आंदोलन को, को ही एक उपधारा था, यानी उसका ही एक ब्रांच था, ठीक है। आगे जी मुंडा विद्रोह जो है, मुंडा विद्रोह बिरसा मुंडा द्वारा अठारह सौ निन्यानवे और उन्नीस सौ के बीच में हुआ था मुंडा विद्रोह। ताना भगत जो है आंदोलन जो है ये उन्नीस सौ चौदह से हुआ था, जतरा भगत और सिंध भगत द्वारा ना। उसके बाद देखेंगे तो हरि बाबा आंदोलन जो है उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में ना हरि बाबा द्वारा किया गया था सी भू वाले क्षेत्रों में। अब आएंगे कोल विद्रोह को देखेंगे, कोल विद्रोह को देखेंगे तो कोल विद्रोह को अभी जस्ट हम लोगों ने देखा, ये पूरा इसमें डिटेल से देखा कि कोल विद्रोह जो है आ, आ, कोल विद्रोह जो है कब हुआ था, यहाँ पर अठारह सौ इकतीस बत्तीस में छोटा नागपुर वाले क्षेत्र में, उसी को डिटेल से देखते हैं। कोल विद्रोह के बारे में देखें जानेंगे तो ये हो जाएगा अठारह सौ बत्तीस के आसपास में और ये हजारीबाग वाले क्षेत्र में हो जाएगा। उसके बाद से यहाँ पर जो दीकू लोग थे इनको पसंद नहीं करते थे। यहाँ देखेंगे तो लिखा हुआ कि भारत चार्टर अधिनियम अठारह सौ तैंतीस ईस्वी के तहत रेगुलेशन आठ का प्रावधान लागू किया गया था। तो रेगुलेशन आठ का जो प्रावधान है वो भारत जो चार्टर अधिनियम अठारह सौ तैंतीस आया था उसके तहत किया गया था। उसके बाद आएंगे यहाँ पर इस साइड देखेंगे तो आगे बिलिंकिंसन है ना, बिल्किंसन ने ही बिल बिल्किंसन रूल बनाया जिसे कोल्हान क्षेत्र में अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में लागू किया गया था। अब आइए संथाल विद्रोह को देखते हैं। संथाल विद्रोह को देखेंगे तो इनका मुख्य उद्देश्य था संथाल विद्रोह का कि दिकू को भगाना है, विदेशी शासन का अंत करना है ना, मोस्टली लोगों का यही था। उसको ध्यान देखेंगे तो 30 जून अठारह सौ पचपन ईस्वी को भागिनी डी के संथाल प्रतिनिधि एकत्रित होकर विद्रोह का निर्णय लिया। उसके बाद आगे आएंगे तो यहाँ लिखा है कि दामन एक को में सिंधु सिंध का, कान्हू चांद भैरव ने हजारीबाग से अर्जुन मांझी, भैरव मांझी तथा बीरभूम के गोरा मांझी के नेतृत्व विद्रोह को नेतृत्व प्रदान दिया। उसके बाद आगे आते लोग तो दामन को जो क्षेत्र है याद रखिएगा, दामन को क्षेत्र इसी संबंधित है। दिसंबर अठारह सौ पचपन ईस्वी में सिंधु को पकड़कर फांसी दे दिया गया और चांद भैरव मारे गए। फरवरी अठारह सौ छप्पन ईस्वी में कान्हू को पकड़कर भी भगना डी के गांव में फांसी पर लटका दिया गया। तेईस फरवरी अठारह सौ छप्पन ईस्वी को, यानी पचपन में जो है सिंधु को पकड़ लिया गया और चांद भैरव को तो मार दिया गया। कान्हू को भी तेईस फरवरी अठारह सौ छप्पन ईस्वी में इनको भी फांसी पर लटका दिया गया। उसके बाद से अठारह सौ पचपन ईस्वी में अधिनियम सैंतीस के तहत जो है दामन को का नाम बदलकर संथाल परगना कर दिया गया, जिसमें दुमका, देवघर, गोंडा और राजमहल के चार जिले आते हैं। भागलपुर जो कमिश्नर था जॉर्ज will की सहायता से एक नया पुलिस कानून जिसे यूल नियम कहा जाता है ये लाया गया। तो यूल नियम किसने लाया था और किन क्षेत्रों में था? तो भागलपुर के जो कमिश्नर था जॉर्ज will, इसके द्वारा लाया गया था। वर्तमान में जो झारखंड सरकार के वर्तमान में झारखंड सरकार संथाल विद्रोह के सम्मान में 30 जून को हुल दिवस से मनाने की बात की गई। तो हुल दिवस से जो है कब मनाया जाता है? तो 30 जून को। अब आएंगे मुंडा विद्रोह देखेंगे। अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ नब्बे में इस आंदोलन के दक्षिणी रांची सहित अन्य क्षेत्रों को भी प्रभावित किया। बिरसा मुंडा का जो जन्म हुआ था याद रखिएगा अठारह सौ पचहत्तर में हुआ था और पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर को हुआ था। वर्तमान का जो खूंटी जो है खूंटी जिला उलिहाती गांव में हुआ था, रांची के खूंटी जिला के उलिहाती गांव में। और पूरे डिटेल में दिया गया है आपको एस सी आर टी किताब में देखिएगा, ठीक है। तो चलकद उलिहाती गांव जो था वो चलकद क्षेत्र था, तमाड़ थाना अंतर्गत में था और संथाल परगना था, पूरी डिटेल में दिया गया है। बिरसा का आरंभिक जो पढ़ाई हुई थी वो आरंभिक जो शिक्षक था उनका नाम था जयपाल। और बिरसा ने धार्मिक गुरु थे जो आनंद पांडे थे, और धार्मिक गुरु का नाम क्या था? आनंद पांडे। और वैष्णव धर्मावलंबी थे, यानी विष्णु धर्म के मानने वाले थे। उसके बाद शिक्षा जो है बिरसा चार बाई सालबा गांव के प्रारंभिक शिक्षा जो है के बाद बिरसा चार चाईबासा में आए। जर्मन मिशन स्कूल में इन्होंने पढ़ाई प्राप्त शिक्षा ग्रहण किया।
अठारह सौ छप्पन जर्मन स्कूल में इनका नाम जो है दाऊद, बिरसा का जो नाम है दाऊद नाम से इनका जो है दाखिला हुआ। आगे बिरसा ने ईसाई धर्म को त्याग दिया और ईसाई धर्म त्याग देने के बाद आनंद पांडे के संपर्क में और वैष्णव धर्म को अपना लिया। एक अक्टूबर उन्नीस अठारह सौ चौरानवे को नौजवान नेता के रूप में जो सभी मुंडाओं एकत्र कर बिरसा ने अंग्रेजों के लगान माफी के लिए आंदोलन किया। अठारह सौ पंचानवे में इनको गिरफ्तार कर लिया गया और हजारीबाग केंद्रित कारागार में जुर्माना एवं दो साल की कारागास दिया गया। संतानवे में रांची से जेल से छूट गए दो साल बाद। उसके बाद से 24 दिसंबर अठारह सौ निन्यानवे को उलगुलान की आग सीबू के चक्रधुर रांची के खूंटी करी तोपरा तमाड़ बस्तियों में भड़क उठी। उसके बाद ईसाई धर्मावलंबी, परंतु बाद में उन्होंने निर्दोषों की हत्या से हत्या करने से बचने के उद्देश्य से केवल अंग्रेज अफसरों के खिलाफ कार्रवाई की गई। तीन फरवरी उन्नीस सौ उन्नीस सौ को पाँच सौ रुपये का इनमें सरकारी इनाम का के लालच में जीरा जीरा केल गांव के सात लोगों ने बिरसा मुंडा को के जो गुप्त स्थान के बारे में अंग्रेजों को जानकारी दे दिया। एक जून उन्नीस सौ को डिप्टी कमिश्नर ने ऐलान किया कि बिरसा को बिरसा को हैजा हो गया और नौ जून उन्नीस सौ को बिरसा को जेल में ही अंतिम सांस ले ली। बिरसा को जेल में ही क्या किया गया, हैजा की बीमारी से वो मर गए नौ जून को, ठीक है। अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में छोटा नागपुर का वन सुरक्षा अधिनियम लाया गया, तो वो वो कारण था, तत्कालीन कारण मैंने विद्रोह के जो कारण थे अठारह सौ चौरानवे के छोटा नागपुर का वन सुरक्षा अधिनियम। उसके बाद आगे आते हैं लोग ताना भगत आंदोलन देखेंगे। ताना भगत आंदोलन, ताना शब्द का अर्थ होता है टानना या खींचना। टानना शब्द का क्या अर्थ होता है, तानना या खींचना, ठीक है। आगे देखेंगे तो यहाँ लिखा हुआ है उन्नीस सौ चौदह में उराव, उराव के जो धार्मिक सुधार संबंधी कार्य थे उसमें जो है ताना भगत के लोगों ने भाग लिया। उसके बाद यहाँ आएंगे तो उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में जेल में इनको कैद कर लिया गया। क्यों कैद कर लिया गया? क्योंकि इन्होंने क्या किया था, मालगुजारी नहीं देंगे, बेगारी नहीं करेंगे और कर भी नहीं देंगे, इस तरह का जो इन्होंने ऐलान किया था। किसने किया था? तो जतरा भगत, जतरा भगत के नेतृत्व में ऐलान किया गया था जो टाना भगत के लोगों द्वारा कि हम लोग जो है क्या करेंगे, टैक्स वगैरह आप नहीं देंगे। उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में इनको जेल में पकड़ लिया जाता है और बिरसा मुंडा का ही इनका रूप माना जाता है, ऐसा आदिवासी लोग इनको बिरसा मुंडा का ही रूप मानते थे और इन्हें जो है जर्मन कैसर बाबा भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? जर्मन कैसर बाबा कहा जाता था। बाद में ये आंदोलन जो है ये ताना भगत को और जतरा भगत को ये स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेते हैं।
इन्होंने अपने जो इनके पलामू के जो राजा थे उसके पास चार जो है सूत्री मांगे रखी थी, जैसे कि स्वशासन प्रदान किया जाए, राज पर समाप्त किया जाए, समानता स्थापित की जाए और भू राजस्व जो है ये सब समाप्त किया जाए। उसके बाद से यहाँ आगे आएंगे तो ये लोग क्या आते कि ये भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में भी भाग लेते हैं ताना भगत के लोगों ने। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो लिखा हुआ है कि इसी समय ताना भगत गांधी जी के बारे में सुने और यह समझने लगे कि गांधी जी के रूप में जतरा भगत का पुनर्जन्म हुआ, यानी कि जो जतरा भगत थे, जतरा भगत के पुनर्जन्म के रूप में गांधी जी को माना गया। उसके बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन आरंभ किया तो सिंधु भगत के नेतृत्व में ताना भगतों ने पहली बार भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में शामिल हुआ था। जो ताना भगत के जो लोग थे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के असहयोग आंदोलन में जो है जो गांधी जी द्वारा शुरू किया गया तो उसमें उन्होंने भाग लिया। उसके बाद यहाँ देखेंगे तो कांग्रेस के जो अधिवेशन हुआ तो 1922 ईस्वी में, इसमें भी और 1923 ईस्वी के नागपुर सत्याग्रह में भी बड़ी संख्या में ताना भगत ने शामिल हुआ। 1940 ईस्वी में रामगढ़ का जो कांग्रेस अधिवेशन हो रहा था जिसमें ताना भगत ने गांधी जी को चार सौ रुपये की भेंट किया। ताना भगत ने गांधी जी को क्या किया, चार सौ रुपये का भेंट किया। अब आइए अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह देखते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 25 जुलाई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में दानापुर छावनी में विद्रोह होता है। तो बिहार में कब होता है? तो 25 जुलाई को होता है, दानापुर के सैनिक विद्रोह करते हैं। तीन जुलाई तीन जुलाई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में पीर अली के नेतृत्व में भी विद्रोह हुआ, पीर अली के नेतृत्व में हुआ, तीन जुलाई को पटना में हुआ था। आरा जगदीशपुर जिला में बाबू कुंवर सिंह के नेतृत्व में भी सैनिक विद्रोह हुआ है। अस्सी वर्षीय कुंवर सिंह जो थे, अस्सी वर्षीय जो कुंवर सिंह थे, मतलब कुंवर सिंह के जो जन्म था कितना था, अस्सी वर्ष था, और इनकी जो कुंवर सिंह की मृत्यु होती है छब्बीस अप्रैल अठारह सौ अंठावन को। याद रखिएगा इस बार ये क्वेश्चन पूछने की संभावना बन रही है कि कुंवर सिंह की मृत्यु कब हुई थी, तो छब्बीस अप्रैल अठारह सौ अंठावन ईस्वी को। इनके जो भाई थे, भाई का नाम था अमर सिंह, ठीक है, क्या नाम था, अमर सिंह था। उसके बाद आएंगे चंपारण सत्याग्रह देखेंगे। नील की खेती में जो किसान जो बहुत ज़्यादा परेशान थे, खासकर चंपारण वाले क्षेत्रों के, बीस कट्टे में तीन कट्टे पे नील की खेती ज़बरदस्ती करना पड़ते थे, जिसे तीन कट्टिया प्रणाली कहा जाता था। उसके बाद देखेंगे तो मुरली भरवा गांव के राजकुमार शुक्ला जी थे। राजकुमार शुक्ला जी, उन्होंने 1916 ईस्वी में जो लखनऊ के अधिवेशन हो रहा था, कांग्रेस अधिवेशन, ये वहाँ पर गए और उसके बाद वे दोबारा जो है कलकत्ता में भी मिले गांधी जी से। उसके बाद से 10 अप्रैल 1917 को गांधी जी पटना पहुँचते हैं। तो गांधी जी कब पहुँचते हैं पटना में? 10 अप्रैल 1917 को। ये बुला के लेके आते कौन? राजकुमार शुक्ला जी। और वहाँ से वे चंपारण पहुँचते, जहाँ के मजिस्ट्रेट ने उन्हें वापस जाने को कहा, जिसे गांधी जी ने इनकार कर दिया। गांधी जी ने गांधी जी ने लगभग 8000 सैनिकों से बातचीत की है। तो याद रखिएगा पटना गांधी जी कब पहुँचे थे? 10 अप्रैल 1917 को। उसके बाद आगे आएंगे तो उसके बाद से पटना के गांधी जी पटना में गांधी जी मजरुल हक के से मिले और उसके बाद बगान मालिक संघ के जेम्स बिलियन से भी मिले। तो पटना में किससे मिले थे? मजरुल हक से मिले थे। आठ हज़ार किसानों से बात किए थे। पंद्रह अप्रैल को ये मोतिहारी की तरफ रवाना होते हैं। बाईस अप्रैल को गांधी जी बेतिया पहुंचते हैं, याद रखिएगा दोनों ही डेट याद रखिएगा। बेतिया पंद्रह तारीख को पहुंचते हैं और बाईस तारीख को पहुंचते हैं गांधी जी बेतिया की तरफ में और हजारीमल धर्मशाला में रुके। बेतिया में कहाँ रुकते हैं? हजारीमल धर्मशाला में ये बेतिया में रुकते हैं और पटना, ये पटना पहुंचते हैं दस अप्रैल को। दस अप्रैल के बाद से पंद्रह अप्रैल को मोतिहारी और बाईस अप्रैल को यानी पाँच दिन बाद मोतिहारी जाते हैं और मोतिहारी से सातवें दिन जो है बेतिया की तरफ रवाना होते हैं, जो हजारीमल धर्मशाला में रुकते हैं। और पटना में जो है राजकुमार, पटना में जो थे ये मजरुल हक से मिलते हैं। गांधी जी, राजकुमार शुक्ला, ब्रजकिशोर प्रसाद, रामनवमी प्रसाद, राजेंद्र बाबू यानी राजेंद्र प्रसाद और जे बी कृपलानी या प्रभु दास आदि थे, इनके साथ में मिले हुए थे। ये सब लोग भी गांधी जी के साथ में थे। क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ है कि जब गांधी जी जब चंपारण पहुंचते हैं तब उनके साथ में कौन-कौन और लोग थे, तो ब्रजकिशोर प्रसाद जी थे, रामनवमी प्रसाद थे और राजेंद्र बाबू जी थे। इन्होंने और जे बी कृपलानी, प्रभु दास, ये सब लोगों ने गांधी जी के साथ में चंपारण सत्याग्रह में आया। तेरह, तेरह जून सत्रह सौ सत्रह को गांधी जी की आश्रम नहीं, सत्रह सौ सत्रह नहीं, उन्नीस सौ सत्रह, ठीक है, उन्नीस सौ सत्रह को गांधी जी का आश्रम बेतिया से मोतिहारी के में कर दिया गया, यानी गांधी जो है बेतिया से मोतिहारी चले गए। चंपारण जांच समिति में श्री कस्तूरबा, डॉक्टर देव, ब्रजकिशोर प्रसाद, धन धनधीर धरणीधर प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह, रामनवमी प्रसाद और राजेंद्र प्रसाद, महाराजा कृत्यानंद कीर्त्यानंदर सिंह और महात्मा गांधी तथा महात्मा गांधी जी तथा एस जी एफ जी सलाई अध्यक्ष आदि ये शामिल थे। ये लोग शामिल थे चंपारण समिति में। इतना कोई खास इसमें पूछेगा नहीं, बस इतना याद रखिएगा चंपारण समिति बनाई गई। एक मई, एक मई को, एक मई उन्नीस सौ अठारह को, एक मई उन्नीस सौ अठारह को गवर्नर जनरल ने तीन कठिया प्रणाली को, याद रखिएगा एक मई उन्नीस सौ अठारह डेट बड़ा ही गड़बड़ दे दिया है। एक मई उन्नीस सौ अठारह को गवर्नर जनरल ने तीन कठिया प्रणाली को समाप्त कर दिया। ये दो हज़ार अठारह संभव होगा, ये अंग्रेज की जी गांधी जी दो हज़ार अठारह में कहाँ थे बताइए। तो एक मई उन्नीस सौ अठारह याद रखिएगा, एक मई उन्नीस सौ अठारह को जो गवर्नर जनरल था उसने तीन कटिया प्रणाली को समाप्त कर दिया। कब समाप्त होता है तो क्वेश्चन पूछेगा तीन कटिया प्रणाली जो है कब समाप्त की जाती है, तो एक मई उन्नीस सौ अठारह को। उसके बाद चौबीस मई उन्नीस सौ अठारह को गांधी जी ने मोतिहारी आश्रम का शिलान्यास किया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोतिहारी शिलान्यास, मोतिहारी आश्रम का शिलान्यास कब किया गया, तो चौबीस मई उन्नीस सौ अठारह को, उन्नीस सौ अठारह को। ये सब जितना दिख रहा है ना उन्नीस सौ अठारह कीजिएगा, ठीक है।
उसके बाद ये कहानी खत्म हो गया। अब किसान सभा की तरफ बढ़ते हैं। किसान सभा जो है उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में स्वामी सहजानंद ने बिहार प्रांतीय किसान सभा की स्थापना सोनपुर मेले में किया। स्वामी सहजानंद के अध्यक्ष, जो सहजानंद अध्यक्ष बने और श्री कृष्ण सिंह सचिव बने। तो बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में सहजानंद इसके अध्यक्ष बनते हैं और कृष्ण सिंह जो थे, श्री कृष्ण सिंह, ये सचिव बनते हैं। 1936 ईस्वी में लखनऊ में अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किया जाता है। उसके बाद आइए, उसके बाद लिखा है बड़ बढ़िया ताल और बराकत आंदोलन। लगान अदा न करने के किसानों ने भूमि जमींदार के पास चली जाती थी, जिसे बर्खास्त, जिसे बकास्त कहते हैं, जिसे यानी लगान अदा न करने पर किसानों की जो भूमि थी वो जमींदार उसको हड़प लेते थे, जिसे क्या कहा जाता था, जिसे बकास्त कहा जाता था। यानी बाकी है तो उसको हम हड़प लिए ना। कार्यानंद शर्मा के नेतृत्व में मुंगेर में चलाया गया। कार्यानंद शर्मा के नेतृत्व में क्या चलाया गया, मुंगेर में चलाया गया था। और खिल उसके बाद देखेंगे तो खिलाफत आंदोलन जो है, खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस बीस में हसन इमाम के नेतृत्व में पटना में चलाया गया। यानी कि खिलाफत आंदोलन जो है उन्नीस सौ उन्नीस और बीस में जो है चलाया गया, किनके हसन इमाम के नेतृत्व में चलाया गया था खिलाफत आंदोलन। और ये जो तुर्की खलीफा थे, तुर्की खलीफा, तुर्की के खलीफा को पद हटाए जाने और तुर्की के साथ खलीफा के साथ दुर्व्यवहार करने के कारण पूरी दुनिया का मुसलमान जो थे इनके खिलाफ आवाज़ उठा रहे थे, जिसमें भारत के भी मुसलमान जो है आवाज़ उठा रहे थे। और ये जो घटना हुई थी है ना उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था। एक क्लास में मैंने उन्नीस सौ बीस बता दिया था, उसमें है ना उसमें उसमें आया था कमेंट कि उन्नीस सौ उन्नीस होगा, तो कभी कभार हो जाता है ना, क्योंकि यही सब चीज़ों के बाद ही तो गांधी जी ने, जैसे कि जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, खिलाफत आंदोलन का मुद्दा उठा, तो गांधी जी ने देखा कि जलियांवाला बाग हत्याकांड के कारण पूरे भारत के हिंदू मुसलमान सब लोग जो है इससे काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए और काफ़ी ज़्यादा गुस्से में है। उसके बाद से जो खिलाफत आंदोलन से एक तरफ मुसलमान जो है पूरी तरह से अंग्रेजों से अंग्रेजों के खिलाफ में खड़े हुए, तो गांधी जी ने दिमाग लगाया और सभी लोगों को सोचा कि अभी भारत जो है पूरी तरह से एक जोश में है, एक पूरी तरह से अब विद्रोह के आग में अंग्रेजों के खिलाफ में मतलब भड़के हुए हैं। तो इन्होंने क्या किया कि उन्नीस सौ बीस में ही क्या किया, ये असहयोग आंदोलन शुरू कर दिया। तो ये उन्नीस में घटना होती है जलियांवाला बाग और खिलाफत आंदोलन वाला, इसी वजह से तो उन्नीस सौ बीस में असहयोग आंदोलन शुरू होता है, ठीक है है ना। उसके बाद से देखेंगे तो असहयोग आंदोलन में देखेंगे तो राजेंद्र प्रसाद सिंह, ब्रजकिशोर प्रसाद, मजरुल हक, हसन इमाम, मोहम्मद शफ़ी आदि नेताओं ने बिहार असहयोग आंदोलन का नेतृत्व किया। देखिए हसन इमाम जो थे, यहाँ पर हसन इमाम क्या चीज़ थे, खिलाफत आंदोलन को नेतृत्व कर रहे थे पटना में। खिलाफत आंदोलन को गांधी जी ने सपोर्ट कर दिया, सपोर्ट करने की वजह से हसन इमाम जो है असहयोग आंदोलन में भी शामिल हो गए, है ना। जैसे ही उसके बाद जो है इनके खिलाफत आंदोलन के बाद असहयोग आंदोलन शुरू किया तो सभी लोगों ने सोचा कि हाँ गांधी जी जो है पूरे भारत में ही अंग्रेजों को भगाना चाहते हैं, तो ये सबसे बड़ी अच्छी बात है, सब लोगों ने इनका सपोर्ट कर दिया। उसके बाद आएंगे the Motherland नामक अखबार जो है मजरुल हक ने निकाला था। याद रखिएगा जो असहयोग आंदोलन चला था उसी समय मजरुल हक ने the Motherland नामक जो है अखबार चलाया। एक अगस्त उन्नीस सौ बीस से बारह फरवरी 1922 तक ये आंदोलन चला। तो एक अगस्त 1920 से शुरू होता है और 12 फरवरी 1922 तक ये आंदोलन चला, चलता है। क्योंकि 12 फरवरी तक ही चला इसलिए क्योंकि उससे जस्ट पहले 4-5 फरवरी को कई कई किताबों में चार देता है, कई कई किताबों में पाँच देता है। ये चौरी चौरा वाला कांड होता है, चौरी चौरा वाला, जो कि गोरखपुर में एक जगह है चौरी चौरा, जहाँ पर पुलिसकर्मियों को जला दिया जाता है, है ना, पुलिसकर्मियों को उनके थाना के अंदर ही जला दिया जाता है, जिसके कारण गांधी जी इस आंदोलन को बंद कर देते हैं, क्योंकि गांधी जी का आंदोलन था सत्य और अहिंसा पर। तो हिंसा जब होती है तो उन्होंने आंदोलन बंद कर दिया और रोक लगा दिया आंदोलन पर, है ना। तो ये घटना होती है चार पाँच फरवरी को, जिसके कारण बारह फरवरी को गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को बंद कर दिया, रोक लग, रोक लगा दिया, ठीक है। तो एक अगस्त को शुरू हुआ था और बारह फरवरी को बंद हो गया। उन्नीस सौ बीस में शुरू हुआ था, उन्नीस सौ बाईस में बंद कर दिया गया। बाईस में कांग्रेस कांग्रेस का जो गया अधिवेशन होता है, उन्नीस सौ बाईस में कांग्रेस का गया अधिवेशन होता है, जिसकी अध्यक्षता जो है चित्रंजन दास थे। उससे पहले भी उन्नीस सौ बारह में भी कांग्रेस का अध्यक्षता होती है बिहार के बांकेपुर में, जो कि शायद इसमें नहीं दिया हुआ था, बांकेपुर में हुआ था उन्नीस सौ बारह में, पटना में हुआ था, ठीक है। और बाईस में हुआ था कांग्रेस अधिवेशन जो है गया में हुआ था। और ये जो क्वेश्चन है पूछा गया है बीपीएससी पीटी में, कई बार क्वेश्चन पूछा गया। बिहार सोशलिस्ट पार्टी जो है इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकतीस में की जा रही है। सोशलिस्ट पार्टी की रामानंद मिश्र जी और गंगा नारायण जी के द्वारा किया जा रहा है उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में बिहार सोशलिस्ट पार्टी के। उसके बाद नासिक जेल में उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में आचार्य नरेंद्र देव, जयप्रकाश नारायण आदि ने अखिल भारतीय समाजवादी संगठन बनाने की योजना बनाई। तो नासिक जेल में जो जयप्रकाश जेपी जी जे थे और जयप्रकाश नारायण जी, इन्होंने और नरेंद्र देव जी, इन्होंने क्या किया कि अखिल भारतीय समाजवादी संगठन बनाने की योजना बनाई। उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में बिहार सोशलिस्ट पार्टी की औपचारिक स्थापना हुई और इस वर्ष कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की भी स्थापना हुई। तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी, सोशलिस्ट पार्टी और बिहार, बिहार नहीं बिहार, ठीक है, बिहार सोशलिस्ट पार्टी की औपचारिक स्थापना जो है उन्नीस सौ चौंतीस में किया गया। सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन के पूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव पारित किया गया। तो ये सविनय अवज्ञा आंदोलन बता रहा है कि कैसे शुरू होता है। तो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में कांग्रेस जो कांग्रेस के जो अधिवेशन हो रहा था, लाहौर अधिवेशन जो हो रही थी, यानी लाहौर में जो बैठक हो रही थी कांग्रेस की मीटिंग, उसमें पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की गई थी और इसकी अध्यक्षता जो कर रहे थे जवाहरलाल नेहरू जी कर रहे थे। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस ईस्वी को स्वाधीनता दिवस मनाया गया। याद रखिएगा स्वाधीनता दिवस कब मनाया गया? छब्बीस जनवरी को मनाया गया। उसी दिन से हर छब्बीस जनवरी को स्वाधीनता दिवस मनाया जाता है, मतलब कि गणतंत्र दिवस मनाया जाता है, ठीक है, छब्बीस जनवरी को। राजेंद्र प्रसाद ने महात्मा गांधी की सहमति से चौकीदारी कर की जो अदायगी का आंदोलन चलाया। ना अदायगी का मतलब कि चौकीदारी कर ना देना है, इसका जो है बिहार में आंदोलन चलाया गया किनके द्वारा? राजेंद्र प्रसाद द्वारा, महात्मा गांधी के सहमति से, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे तो विपिन बिहारी शर्मा के नेतृत्व में सारण और चंपारण के नमक सत्याग्रह आंदोलन चलाया गया। यानी चंपारण में और सारण में, सारण यानी छपरा जिला में नमक सत्याग्रह कौन चला रहे थे? तो विपिन बिहारी वर्मा जी, चंपारण और सारण वाले क्षेत्र में। राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद और, और कृपलानी ने मोतिहारी में नमक कानून भंग किया, यानी राजेंद्र बाबू जी थे और कृपलानी, ये इन्होंने दोनों ने क्या किया, राजेंद्र राजेंद्र बाबू और ये कृपलानी जी मोतिहारी में नमक कानून को भंग किए और विपिन बिहारी शर्मा जी चंपारण में, वर्मा जी जो थे चंपारण में और सारण में नमक कानून भंग किए। मुंगेर से, मुंगेर के बरही में सरकारी तंत्र का निष्प्रभावी हो गया, यानी सरकारी तंत्र पूरी तरह से खत्म कर दिया गया। भारत छोड़ो आंदोलन के समय में 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन जो शुरू होता है 9 अगस्त 1942 को ऑपरेशन जीरो आवर चलाकर सरकार ने सभी बड़ी नेताओं को गिरफ्तार कर लिया, है ना, जिसमें राजेंद्र बाबू जी को बांकीपुर जेल में रखा गया था, गांधी जी को आगा काखा पैलेस में रखा गया था, आगा खा पैलेस में, ठीक है। 11 अगस्त को पटना सचिव सचिवालय कांड होती है जिसमें कई छात्रों की जान चली जाती है और इस जुलूस पर अधिकारियों अधिकारी जो जिला अधिकारी जो था उस जिसका नाम था आर्चर, इसने गोली चलवाया। राजेंद्र प्रसाद जो थे उनको बांकीपुर जेल में रखा गया। आज़ाद दस्ते का गठन जयप्रकाश नारायण ने किया। स्वतंत्रता प्राप्ति 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष जो है सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया, यानी स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद सच्चिदानंद सिन्हा जी को 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा का जो बैठक हुई थी उसका अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। 11 दिसंबर को राज राजेंद्र बाबू जी को, राजेंद्र प्रसाद को क्या किया गया, अस्थायी रूप से अध्यक्ष चुना गया। और 30 मार्च 1946 को श्री कृष्ण सिंह के नेतृत्व में बिहार प्रांतीय सरकार का गठन किया गया। तो बिहार प्रांतीय सरकार का गठन जो है तीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस में किया गया। 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान लागू हुआ और बिहार भारत संघ का एक राज्य के रूप में शामिल हो गया। यहाँ पर हो गया बिहार का इतिहास खत्म। अब आते हैं बिहार का भूगोल देख लेते हैं, ज़्यादा बड़ा नहीं है, दो चार पेज का ये भी होगा, इसको देख लेंगे लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आ, तो देखते हैं बिहार के भूगोल के बारे में। अब बिहार की भूगर्भिक संरचना देखेंगे तो चट्टान बिहार में धारवाड़ भी मिलेंगे, विध्वंस मिलेंगे, टर्सरी युग के चट्टान मिलेंगे, क्वाटरनरी युग के भी चट्टान मिलेंगे। तो धारवाड़ युग के जो चट्टान मिलेंगे मुंगेर, जमुई, नवादा में मिलेंगे और यहाँ अभ्रक के निक्षेप पाए जाते हैं। विध्वंस युग के जो चट्टाने मिलेंगे कैमूर में मिलेंगे, जो कि सोन नदी घाटी वाला जो क्षेत्र है, रोहतास वगैरह क्षेत्र में। टर्सियरी युग के जो चट्टान मिलेंगे, ये चट्टान जो है बिहार के हिमालय और तराई क्षेत्र में मुख्यतः पश्चिमी चंपारण जिले में जो है ये टर्सरी युग के चट्टान देखने के लिए मिलते हैं। क्वाटरनरी देखेंगे तो ये हिमालय और छोटा नागपुर के पठारी क्षेत्र के भागों में है। बिहार के अधिकांश जो भाग है इसी चट्टान से बनाया गया है। क्वेश्चन पूछा हुआ था कि बिहार का जो मैदानी भाग है किस चट्टानों से के ऊपर मतलब बनी हुई है या किन चट्टानों से बनी हुई है, तो क्वाटरनरी युग की चट्टान है, ठीक है। तो धारवाड़ वाला समझ आ गया। धारवाड़ वाला जो क्षेत्र है, अगर बिहार का मैप के हिसाब से देखा जाए, बिहार के मैप के हिसाब से देखा जाए तो याद रखिएगा बिहार का अगर मैप के हिसाब से अगर देखना चाहते हैं तो ये हो गया बिहार के बीचों बीच गंगा नदी। ये अगर मुंगेर जमुई नवादा कह रहा है, मुंगेर जमुई नवादा, तो याद रखिएगा इन सभी क्षेत्रों में कह रहा है, इन सभी क्षेत्रों में धारवाड़ युग की चट्टान पाई जाती है। विध्वंस चट्टानें जो है ये कैमूर और रोहतास वाली इन क्षेत्रों में विध्वंस और जो रोहतास वाले क्षेत्र में यहाँ पर विध्यांश की चट्टानें पाई जाती है, कैमूर और रोहतास में। टर्सरी युग की चट्टानें जो है यहाँ पर चंपारण वाले क्षेत्र में टर्सरी युग की चट्टानें चंपारण वाले क्षेत्र में। क्वाटरनरी युग बीच वाले क्षेत्र में जो है जो मैदानी भाग है ये क्वाटरनरी युग की है। अब भू आकृतियाँ देखेंगे तो तीन भू आकृतीय प्रदेशों में बटा हुआ है। शिवालिक की श्रेणी जो है सबसे ऊपर साइड में है और बिहार का जो मैदानी भाग है और दक्षिण का पठारी भाग है, तीन भागों में जो बिहार बटा हुआ है। शिवालिक की जो श्रेणी है वो पश्चिमी चंपारण के उत्तरी भाग यानी पश्चिमी चंपारण का सबसे ऊपर वाला जो भाग है वो शिवालिक श्रेणी है। इसमें रामनगर दूर, सोमेश्वर की श्रेणी और हरा हरहा घाटी के नाम से इसको बांटा गया है। यानी कि जो शिवालिक श्रेणी है बिहार के पश्चिमी चंपारण जिला का उत्तरी भाग, उसको भी तीन भागों में बांटा गया है, रामनगर दून, सोमेश्वर की सोमेश्वर पहाड़ी और हरहा घाटी के नाम से इसको बांटा गया है। सोमेश्वर जो पहाड़ी है वो पश्चिमी चंपारण जिला में है, 880 मीटर की इसकी ऊंचाई है। सर्वोच्च चोटी के नाम है फोर्ट सोमेश्वर, ठीक है, सोमेश्वर की मतलब फोर्ट सोमेश्वर जो है, फोर्ट की, की सोमेश्वर की किला जो है आ, इसकी सबसे ऊंचाई चोटी के नाम है फोर्ट सोमेश्वर सोमेश्वर। उसके बाद देखेंगे तो यहाँ पर कुछ क्षेत्रों में भिखना ठोरी और मवात प्रमुख दर्रे है जिसकी भारत और नेपाल के बीच के जो संपर्क मार्ग है, यानी भिखना ठोरी हो गया, सोमेश्वर हो गया, ये सब दर्रे के नाम है जो कि बिहार से नेपाल जाने की रास्ता है। उसका देखेंगे बिहार के मैदानी भाग को दो भागों में बांटा गया है, गंगा बीचों बीच निकली है तो इसलिए उत्तरी गंगा का मैदान और दक्षिणी गंगा का मैदान इसको कहा गया है। यहाँ पर आएंगे, यहाँ लिखा है कि जो गंगा का उत्तरी गंगा का मैदान है वो उत्तर दिशा में है और दक्षिणी गंगा का दक्षिण दिशा में है। और ये बहुत सारी वहाँ नदियाँ मिलेंगी, नदियों को आगे अभी जस्ट बताऊंगा पूरे डिटेल से। उसके बाद देखेंगे यहाँ लिखा हुआ है कि जो उत्तरी गंगा का मैदान है, उत्तरी गंगा का मैदान वो देखेंगे तो पश्चिमी और पूर्वी चंपारण साइड से लेकर समस्तीपुर, बेगूसराय, सहरसा आदि बहुत सारे जिले इसमें शामिल है। उसके बाद आ गया जी दक्षिणी गंगा का मैदान में राजगीर, गिरियक, बराबर, खड़गपुर, शेखपुरा, जमालपुर, बिहार शरीफ आदि पहाड़ियाँ से घिरा त्रिभुजाकार मैदान है। और टाल क्षेत्र है वो पटना से लखीसराय के बीच में, वह कई बार बताया कि टाल क्षेत्र मतलब होता है कि जो ये आप जो यहाँ पर पटना है, पटना से ये उत्तर ये पूर्व के साथ बढ़ेंगे किनारे किनारे गंगा किनारे किनारे क्षेत्र को टाल क्षेत्र कहा जाता है, पटना टू लखीसराय। गंगा के जो मैदानी भाग है उसको विशिष्ट आकृति को दियरा भूमि कहते हैं, मतलब जो नदी किनारे किनारे जमीन उठा रहता है उसको दियरा कहा जाता है। उसके बाद से गंगा मैदान में जो है चौर यानी निम्न भूमि मन जो है गोखुर झील की भी आकृति पाई जाती है। अब आएंगे दक्षिणी पठारी भाग में, कैमूर से लेकर पूरब में बांका तक यह फैला हुआ है। नीस, शिष्ट और ग्रेनाइट चट्टान यहाँ पाई जाती है। रोहतास और कैमूर कैमूर में कैमूर का पठार है, बलुआ पत्थर पाया जाता है। गया, मंदार, बरा बराबर की पहाड़ियाँ, जेवियन की पहाड़ियाँ।
गंगेश्वरी, राजगिरी और शेखपुरा की सुकर पीड़ पहाड़ियाँ, बिहार शरीफ, मुंगेर और जमालपुर की पहाड़ियाँ भी पाई जाती है। सोन नदी कैमूर पठार को छोटा नागपुर पठार से अलग करता है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। सोन नदी क्या करता है, जो कैमूर के पठार है और छोटा नागपुर का जो पठार है उसको अलग करता है सोन नदी, यानी ये छोटा नागपुर पठार आ रहा है और यहाँ पर है कैमूर का पठार, बीच में से निकल गई कौन सी, सोन नदी, ठीक है। तो यानी कैमूर के पठार और सोन छोटा नागपुर पठार को अलग करता है। अब यहाँ पर देखेंगे गंगा नदी, जो कि कौन सी नदी का उद्गम स्थल कब हुआ, कहाँ हुआ, कैसे हुआ, वो सारी चीज़ों को एक बार पहले मैप से आप लोग ये नदी को देख लीजिए, उसके बाद मैं सारी चीज़ों को बताऊंगा। यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है, एक बार इसको मैप से देख लीजिए बेहतर तरीका से। ये मान के चलिए कि अपना हो गया है ना प्यारा सा बिहार का मैप, ठीक है, प्यारा सा ये अपना बिहार हो गया। अब इस बिहार को देखेंगे तो यहाँ ऐसे ऐसे बिहार अपना, अब ये जो बिहार के बीचों बीच निकली गंगा नदी, गंगा नदी के बाद देखेंगे तो यहाँ से सबसे पहले आती है एक नदी, इसका नाम है सरयू नदी। उसके बाद नाम है ये गंडक नदी, गंडक के बाद आती है बूढ़ी गंडक, बूढ़ी गंडक के बाद आती है कमला, और बूढ़ी गंडक के बाद क्या आती है, याद रखिए बूढ़ी गंडक आकर मिल जाती है, बूढ़ी गंडक गंगा आकर मिल जाती है, ठीक है, आके मिल गई। उसके बाद से यहाँ आती है बागमती और ये आ गई कमला, और दोनों मिलती है किससे, याद रखिए कोसी नदी से, दोनों ही आके मिल जाती है। उसके बाद आती है यहाँ से आती है एक महानंदा, और ये बिहार में एंटर करती है और फिर बिहार से बाहर जाके गंगा से मिल जाती है, बिहार से बाहर जाकर गंगा से मिल जाती है। फिर से याद रखिए पहला घाघरा, यानी इसी को सरयू नदी कहा जाता है यूपी में। उसके बाद गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, कमला और कोसी, ठीक है, सबका उद्गम स्थल बताएंगे, पहले इसको देख लीजिए। उसके बाद लास्ट में जो है करम, ये हाँ महानंदा नदी, कौन सी नदी, महानंदा, ठीक है, महानंदा नदी जो है आ, महानंदा। और ये नदी के बाद आ जाएंगे नीचे साइड में आते हैं। अब नीचे साइड में नदी देखते हैं तो यहाँ है करमनासा नदी, कौन सी नदी, करमनासा। करमनासा के बाद सोन नदी, सोन के बाद से आ जाएगा, सोन के बाद आ जाएगा तो ये पुनपुन, जिसको निरंजना नदी भी कहा जाता है। पुनपुन के बाद फाल्गु, फाल्गु के बाद आता है क्यूल, उसके बाद अजय नदी है, ठीक है, कौन सी नदी, अजय नदी। इतनी नदियाँ बिहार में है। उसके अलावा भी बहुत सारी नदियाँ उसको बताऊंगा जिसके बारे में यहाँ पर दिया गया है, सारे नदी के बारे में एक एक करके बताता हूँ। अब गंगा नदी देखेंगे तो गंगा देखेंगे तो ये गंगोत्री से निकलती है उत्तराखंड, ये पता आप लोग को, बंगाल की खाड़ी में जाके गिर जाती है। अब ये बारह जिला, बिहार के बारह जिला से होकर गुजरती है गंगा नदी, ठीक है, बारह जिला, पटना, बक्सर, मोकामा, है ना, भागलपुर, मुंगेर तट से बसे हुए भोजपुर, सारण जिले से बीच सीमा बनाते हुए बिहार में जो है प्रवेश करती है। और यानी कि बिहार में प्रवेश करती है, जो कि यहाँ से प्रवेश करेगी तो ये जो क्षेत्र है, यहाँ पर जो क्षेत्र है भोजपुर और ना बक्सर का क्षेत्र है। उसके बाद से आएंगे सरयू नदी को देखेंगे, सरयू नदी को, सरयू नदी का जो नेपाल से इसका उद्गम स्थल होता है, सरयू को घाघरा नदी भी कहा जाता है। नंपा श्रेणी नेपाल में वहाँ से निकलता है। गंगा नदी में छपरा का निकट जो है ये सरयू नदी छपरा का निकट क्या करता है, गंगा नदी से मिल जाता है, उनका संगम होता है। और सिवान के समीप में बिहार में ये प्रवेश करता है, यानी सिवान से प्रवेश किया और छपरा होते हुए गंगा नदी में जाके मिल गया। कौन, सरयू नदी। उसके बाद देखेंगे तो गंडक नदी देखेंगे तो ये गंडक नेपाल से निकलता है, ये भी नदी नेपाल हिमालय से निकलता है, अन्नपूर्णा की पर्वतों से निकलता है ये गंडक नदी। और गंगा नदी में ये भी जाके मिलता है पहलेजा घाट में। पहलेजा जो घाट, आप पटना जाते होंगे तो ट्रेन से जब जाते होंगे पटना तो पहलेजा घाट आप लोगों को मिलता होगा। ट्रेन के इस जो गंगा नदी के इस पार जो है पहलेजा घाट है और उस पार जो है पाटलिपुत्रा स्टेशन आप लोगों को मिलेगा, या उसी बीच में एक छोटा सा हाल्ट मिलता है, दीघा हाल्ट, ठीक है। तो गंगा नदी के पास में जो पहलेजा घाट है वहाँ पर ये गंडक नदी जाके मिलता है। क्या मिलता है? गंडक नदी मिलता है। नेपाल की ये सप्त गंडकी के नाम से जाना जाता है। गंडक नदी को नेपाल में सप्त गंडकी के नाम से जाना जाता है। उसके बाद से देखेंगे तो काली गंडा, काली गंडक, नारायण गंडक, नारायणी, सालग्रामी अन्य नाम से भी प्रसिद्ध है। इसकी लंबाई जो है 630 किलोमीटर है, लेकिन अपने जो बिहार में इसकी लंबाई कम है, ढाई सौ के आसपास में। उसके बाद आएंगे तो बूढ़ी गंडक देखेंगे तो ये सोमेश्वर की श्रेणी से निकलती है बूढ़ी गंडक। गंगा नदी में जाकर मिलती है मुंगेर के पास में, मुंगेर के निकट ये जो है गंगा नदी से जाकर मिल जाती है। मुजफ्फरपुर, दरभंगा आदि क्षेत्रों से होते होते हुए जाती है। उसके बाद देखेंगे तो अगला देखेंगे तो बागमती नदी, ये शिवपुरी श्रेणी से निकलती है हिमालय से, हिमालय यानी ये भी नेपाल से निकलती है। और कोसी नदी में जाके ये भी मिलती है खगड़िया में, खगड़िया में कोसी नदी मिलती है। बाढ़ के दिनों में बहुत बड़ा मार्ग बदलती रहती है। बागमती की जो कुल लंबाई है पाँच सौ नवासी किलोमीटर है, लेकिन बिहार में जो है तीन सौ लगभग तीन सौ अस्सी के आसपास आ जाते हैं, साढ़े तीन सौ के आसपास किलोमीटर आ जाती है। मतलब क्या है कि गंगा के बाद सबसे लंबी नदी यही है बागमती नदी, ठीक है। बागमती के बाद कमला है, महाभारत श्रेणी से निकलती है। और कोसी कोसी नदी जो है ये कुर्सेला में आकर यहाँ पर दर्जिया के पास नहीं, कुर्सेला कोसी कुर्सेला के पास में जो है बिहार में गंगा नदी से जो मिल जाती है। मिथिला क्षेत्र की नदी है और इसको सौरी, ढोरी, बलान मुख्य सहायक नदी है इसकी है। और इस इस नदियों के मिलने के बाद इसका नाम बदलकर कमला बलान पड़ जाता है, याद रखिएगा। नहीं ये आ, कोसी नदी कुर्सेला में मिलती है एक्चुअली, कोसी सॉरी, ठीक है। ये आ, कमला जो है दर्जिया के पास ही होगा, मैं कोसी को बता रहा था, ठीक है। तो कमला जो है ना दर्जिया के पास ही जाकर मिलेगा गंगा नदी से। मधुबनी जिले में ये ये प्रवेश करती है, भारत में नहीं बिहार में प्रवेश करेगी, ठीक है, मधुबनी जिले से। उसके बाद से इसकी कुल लंबाई जो है तीन सौ अट्ठाईस किलोमीटर है। उसके बाद आएंगे तो कोसी का देखेंगे तो कोसी जो है नेपाल, ये तिब्बत वाले क्षेत्र से निकलती है। गंगा नदी में जो है खगड़िया से होते हुए कुर्सीला जिला, कुर्सीला क्षेत्र से होते हुए गंगा नदी में प्रवेश करती है। सोन कोसी, अरुण कोसी, तरुण कोसी, तमुर कोसी, बहुत सारी इसका नाम है। भारतीय सीमा में प्रवेश करती है, हनुमान नगर में प्रवेश करती है, भारतीय सीमा में हनुमान नगर प्रवेश करती है। मार्ग परिवर्तन के लिए फेमस है और बिहार का इसको शोक नदी भी कहा जाता है। अब महानंदा जो है दार्जिलिंग से निकलती है, ठीक है, कहाँ से निकलती है? दार्जिलिंग से निकलती है। उसके बाद आएंगे तो ये ये भी गोदावरी घाट और बांग्लादेश जो है, बांग्लादेश साइड में जो जाती है, ठीक है, पश्चिम बंगाल में जाके गिरती है गंगा नदी से मिलते हुए।
इसको स्थानीय रूप में फुलहार, फुलहर नदी कहा जाता था। याद रखिएगा फुलहर नदी किसे कहा जाता है, तो ये महानंदा नदी को फुलहर नदी भी कहा जाता है। दूसरी धारा जो है महानंदा दार्जिलिंग से निकलती है और ये मालदा से होते हुए पश्चिम बांग्लादेश में गंगा नदी में जाकर मिल जाती है। इसकी दो धाराएं हैं, एक तो दार्जिलिंग से होते हुए चली जाती है, सीधे जाके गंगा नदी में मिल जाती है। सोन नदी देखेंगे तो मैकाल पर्वत जो है, मैकाल पर्वत का अमरकंटक श्रेणी से निकलता है और सोन नदी निकलता है और गंगा नदी में पटना का निकट जो है गंगा नदी से जाकर मिल जाता है। और उसके बाद आएंगे पुनपुन नदी, तो छोटा नागपुर के पलामू झारखंड से निकलता है, यानी पलामू झारखंड वाले, झारखंड में जो पलामू क्षेत्र है वहाँ पर छोटा नाग पठारियों से निकलने वाली नदी है पुनपुन नदी, और ये गंगा नदी में फतुआ में जाके मिल जाता है गंगा नदी से। करमनासा नदी है, ये कैमूर पर्वत से निकलता है, कैमूर जो है बिहार का पर्वत है इससे निकलता है और गंगा नदी में चौसा में जाकर मिल जाता है, बक्सर का जो जगह चौसा है। अजय नदी देखेंगे तो ये देवघर और झार देवघर यानी झारखंड के देवघर से निकलता है और भागीरथी नदी, भागीरथी नदी पश्चिम बंगाल में जाकर ये मिल जाता है। भागीरथी नदी से ये क्रमनासा जो है उत्तर प्रदेश और बिहार के बीच में सीमा बनाती है क्रमनासा, और बिहार में इसे अशुभ यानी कि अपवित्र नदी माना जाता है। बिहार के मुंगेर जिले में प्रवाहित होता है कौन? अजय नदी। आगे आइए क्यूल नदी देखेंगे, क्यूल तो ये तीसरी पहाड़ी क्षेत्र से यानी कि खगड़िया के गिरिडीह वाले झारखंड के क्षेत्रों से भी निकलता है ये नदी, और गंगा नदी में लखीसराय में जाके ये सूरजगढ़ वाले क्षेत्र में गंगा नदी से जाके मिल जाता है। फाल्गु नदी देखेंगे तो ये इसको फाल्गु नदी निरंजना या मोहना के संगम ये गया में ही बिहार से इसका उद्गम स्थल होता है फाल्गु नदी का। इसको पुनपुन नदी भी कहा जाता है फाल्गु नदी को। उसके बाद देखेंगे तो बौद्ध और हिंदुओं के लिए महत्वपूर्ण है। पितृपक्ष के दौरान पुण्य पुण्यदान के लिए प्रसिद्ध है, पुण्यदान के लिए, ठीक है, तो पुण्यदान के लिए प्रसिद्ध है। ये पुनपुन नदी में आके मिल जाता है फाल्गु नदी। तो ये जो पितृपक्ष में जो पिंड दान किया जाता है, पिंड दान किया जाता है जो है ना, वो उसके लिए प्रसिद्ध कौन? फाल्गु नदी। और बौद्ध धर्म के लिए भी फेमस है और हिंदू धर्म के लिए भी, दोनों के लिए फेमस हो गया। उसके बाद आएंगे तो यहाँ लिखा हुआ है कि गंगा नदी जो उत्तर दिशा से मिलने वाली नदियाँ है, तो उत्तर दिशा यानी ऊपर से आने वाली घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, कमला और कोसी, महानंदा, ये सारी नदियाँ जो है ऊपर साइड से आती है। और दक्षिण साइड से मिलने वाली ये पहला था करमनासा, उसके बाद सोन, उसके बाद पुनपुन, फाल्गु, क्यूल, ये सब तो दक्षिण की तरफ से आने वाली नदियाँ हैं। अब आएंगे जलप्रपात देखेंगे। जलप्रपात जो है दुर्गावती जलप्रपात जो है कैमूर जिला में है और ये करमनासा की सहायक नदी दुर्गावती पर स्थित है, यानी करमनासा के जो सहायक नदी द्वारा बनी है। दुर्गावती कहाँ है? कैमूर में। काकोलत जलप्रपात जो है ये काकोलत जलप्रपात नवादा में है और काकोलत पहाड़ी पर अवस्थित है। इसकी ऊंचाई जो है डेढ़ सौ फीट है।
अब यहाँ पर देखेंगे जलकुंड, ब्रह्म जलकुंड जो है राजगीर में है, सबसे गर्म जलकुंड कहा जाता है। उसके बाद है सप्तधारा राजगीर में, सूर्यकुंड राजगीर, मखन मखदुम कुंड राजगीर में, नानक कुंड राजगीर में, और उसके बाद से ऋषि सीता लक्ष्मण रामेश्वर, यानी कि ऋषि सीता लक्ष्मण और रामेश्वर, यानी राम जी लक्ष्मण जी सीता जी एक ही जगह आ गए। और ये ऋषि मुनि जो लोग थे वो भी भगवान के साथ ही रहेंगे, ठीक है। तो ये चारों जो है चारों भगवान के नाम से याद रख लीजिएगा। मुंगेर में, कहाँ? मुंगेर में सीता जी, लक्ष्मण जी, रामेश्वर और राम जी, ठीक है, ये तीनों नाम एक साथ। और एक बार ऋषि कुंड, ये चारों कुंड जो है कहाँ हो जाएगा? मुंगेर में हो जाएगा, ठीक है, चारों याद रखिएगा। अगला जी बिहार की मिट्टी देखते हैं लोग। बिहार की मिट्टी देखेंगे तो गंगा का उत्तरी मैदान जो है पर्वत पादीय मिट्टी है, जो कि चंपारण वाला क्षेत्र में है। तराई क्षेत्र है, चंपारण से लेकर किशनगंज जिला तक ऐसे ऐसे जाएंगे तो तराई क्षेत्र मिलेगा। अब बांगर मिट्टी जो है सहरसा क्षेत्र मिलेगा। बलसुंदरी मिट्टी जो है दक्षिण बिहार साइड में मिलेगा। अब इस साइड में जी अब गंगा का दक्षिणी मैदान देखेंगे, गंगा का दक्षिणी मैदान, तो गंगा का दक्षिणी मैदान देखेंगे तो यहाँ पर खादर और टाल मिट्टी जो है, अभरक मिट्टी भी पाई जाती है। अभरक मिट्टी जो है नवादा में, टाल मिट्टी जो है पटना मुंगेर वाला साइड में पाया जाता है। और बलथर जो मिट्टी है बालू वाला, ये पहाड़ी क्षेत्र में जो है दक्षिण पहाड़ी क्षेत्र में पाया जाएगा। लोहे के अंश होने के कारण इसका रंग जो है ये बलथर मिट्टी का लाल हो जाता है। लाल और बलुई मिट्टी जो है, लाल बलुई मिट्टी कैमूर और रोहतास वाले क्षेत्रों में पाया जाता है। मोटे अनाज यहाँ उगाए जाते हैं। बिहार में सिंचाई वगैरह देखेंगे तो ये सिंचाई का जो रिपोर्ट है 2017 वाला है, इसको इग्नोर कीजिएगा। आगे जी उसके बाद आगे आएंगे लोग बिहार की नदी घाटी परियोजना को देखेंगे लोग। बांध, बांध सिंचाई के लिए यहाँ पर बांध देख लीजिए, बांध का नाम ये भी इंपॉर्टेंट है, बांध का नाम देखेंगे लोग तो बांध का नाम देखेंगे तो अजन जो है बांध का नाम है और ये अजन नदी बनाया गया है, जमुई में है। अमृति, अमृति जो है ये जमुई में बनाया गया है। और बदुआ, बदुआ नदी पर बरनार जमुई में, बसकुंड ये लखीसराय में, बेलहरान, बेलहरान बांका में, बिलसाई जो है बांका में, चंदन जो है ये चंदन नदी पर बांका में बनाया गया है। और दुर्गावती जो है ये दुर्गावती नदी पर बनाया गया है, है ना। आ गया जी। खड़गपुर झील जो है ये मानव निर्मित जमुई में बनाया गया है। यहाँ पर आएंगे तो बिहार की प्रमुख नदी घाटी परियोजना को देखेंगे। बिहार की प्रमुख नदी घाटी परियोजना कोसी जल विद्युत परियोजना कोसी नदी बनाया गया जो बिहार और नेपाल के सहयोग से बना हुआ है। सोन परियोजना जो है सोन नदी, सोन नदी बना हुआ है जो बिहार में है। गंडक परियोजना गंडक नदी पर बना हुआ, बिहार उत्तर प्रदेश जो नेपाल, इसे तीनों जो है इस परियोजना से लाभ उठाते हैं। बसनाग, बसनागर परियोजना जो है सोन नदी बनाया गया और बिहार उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश ये तीनों जो है यहाँ पर तीनों क्षेत्रों में ये जो परियोजना जो है फैली हुई है। कोसी नदी परियोजना जो है उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में शुरू किया गया था भारत और नेपाल के सहयोग से। यहाँ पर बैराज का निर्माण जो उन्नीस सौ उनसठ में किया गया और उन्नीस सौ तिरसठ में ये पूर्ण हुआ, यानी उनसठ से शुरू हुआ, उन्नीस सौ तिरसठ में ये संपन्न हो गया।
इसका निर्माण जो है उन्नीस सौ इकसठ में आरंभ कर दिया गया था। उसके बाद आगे आते लो गंडक परियोजना देखेंगे तो गंडक यहाँ पर कोसी नदी से देखेंगे तो कोसी जो पूर्वी कोसी छः कोसी नहर छठी पंचवर्षीय योजना में इसको जोड़ी गई थी, यानी कोसी नदी नहर जो है छठी पंचवर्षीय योजना में इसको जोड़ी गई। पूर्व कोसी से अररिया, सहरसा, खगड़ियापुर, सुपौल, पूर्णिया, मधेपुरा, कटिहार ये जो है इससे क्या करता है, लाभ उठाता। और पश्चिमी कोसी से दरभंगा, सुपौल, सहरसा, समस्तीपुर, मधुबनी लाभ उठाता है। कोसी पूर्व पूर्वी जो नहर है विद्युत गृह की स्थापना 1978 में किया गया था, यानी कोसी के पूर्वी नहर पर विद्युत घर गृह का बिजली घर का निर्माण जो है उन्नीस सौ अठहत्तर में किया गया। अब गंडक परियोजना देखेंगे तो ये उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में समझौते के तहत हुआ था भारत और नेपाल के बीच में। चौंसठ में शुरू हुआ और अड़सठ में ये पूर्ण हो गया। उसके बाद उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में योजना का आयोग द्वारा मंजूरी प्राप्त हुआ था। उसके बाद आगे आएंगे सोन परियोजना देखेंगे तो उन्नीस सौ साठ ईस्वी में प्रारंभ हुआ और पैंसठ में समाप्त हो गया। यहाँ पर अन्य नहरें देखेंगे, यहाँ एक और चीज़ लिखा है कि सोन नहर प्रणाली भारत की सबसे प्राचीन नहर प्रणाली में से एक है, जिसको अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में चालू किया गया था, परि, मतलब परिचालन में था। अन्य नहरें का नाम देखें, त्रिवेणी नहर गंडक पर, कमला नहर कमला पर, तिरहुत नहर गंडक और तेउर। याद रखिए त्रिवेणी, तेउर और, और त्रिवेणी, त्रिवेणी, तिरहुत, तेउर तीनों ही टी से है। त्रिवेणी, उसके बाद तिरहुत और तेउर, ये सब किस पे है, तो गंडक नदी पे है, ठीक है। अब जल विद्युत परियोजना देखेंगे, डेहरी जो परियोजना है ये रोहतास में, बरुण औरंगाबाद, वाल्मीकि नगर पश्चिमी पश्चिमी चंपारण में, कटैया सुपौल में है, अगनूर अरवल में है, नसीरगंज जो है ये रोहतास में है, और त्रिवेणी पश्चिमी चंपारण में गंडक नदी पर, रिकिंधा रोहतास में, संगवारी रोहतास में, बेलसार अरवल में और अलवर अलवर में ही परियोजना है। बिहार में जो बाढ़ जो है ये बिहार में बाढ़, तो बिहार के जो उत्तरी बिहार है उसमें बाढ़ ज़्यादा आता है, जबकि दक्षिणी बिहार में बाढ़ जो है कम आता है। आगे जी, क्योंकि उत्तरी बिहार का जो नदियाँ है वो कौन सी नदी है, तो पर्वतीय नदी है, इसीलिए पानी उसमें बहुत तेज रहता है, इसलिए बाढ़ ज़्यादा आता है। जबकि दक्षिणी बिहार में जो नदियाँ वो पठारी नदियाँ है, वहाँ पर धारा मतलब तेज धार नहीं होता। आगे जाइए, इसको बाद देखते हैं बिहार की जलवायु देखेंगे तो बिहार की जलवायु जो है मानसून जलवायु है। यहाँ पर बिहार के जो पूर्व भाग में आर्द्र जलवायु और पश्चिमी भाग में आर्द्र शुष्क जलवायु पाई जाती है। बिहार की राज्य की जो जलवायु जाएगी मानसूनी जलवायु पाई जाती है। ऋतु तीन प्रकार के, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु और उसके बाद से शीत ऋतु बिहार में पाया जाता है।
बिहार राज्य में सर्वाधिक जो राज्य में सर्वाधिक वर्षा दक्षिणी पश्चिमी मानसून से होता है, तो यानी दक्षिणी पश्चिमी मानसून से बिहार में सर्वाधिक वर्षा होता है। जलवायु का वर्गीकरण जो है कोपेन द्वारा सी डब्ल्यू जी उत्तरी बिहार को सी डब्ल्यू जी और ए डब्ल्यू दक्षिणी बिहार को कहा गया है। तो याद रखिएगा सी डब्ल्यू जी कोपेन महोदय ने बिहार को उत्तरी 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 बिहार को किन वर्गों में बांटा है, तो सी डब्ल्यू जी में, दक्षिणी बिहार को ए डब्ल्यू में, और त्रिवार्था ने भी सी ए डब्ल्यू, तो सी ए डब्ल्यू यानी सी और डब्ल्यू तो दोनों है ही, ए इसमें है और इसमें जी है, ठीक है। इसमें ए डब्ल्यू भी दक्षिणी बिहार को बांटा गया, इसने भी दक्षिणी बिहार को ए डब्ल्यू में ही बांटा है। थार्नेट ने बिहार का अधिकांश भाग को सी ए डब्ल्यू और उत्तरी बिहार को सी बी डब्ल्यू माना है, ठीक है। तो सी ए और सी बी जो है थार्नेट बना है। बिहार के जो जलवायु जो है उप हिमालय और गंगा, दो जलवायु में बांटा गया, उप हिमालय और गंगा मैदानी वाला भाग है। बिहार में तीन जो जलवायु कृषि जलवायु क्षेत्र में बांटा गया, पहला जो है उत्तर पश्चिमी के जलोढ़ मैदानी भाग, उत्तर पूर्वी का जलोढ़ मैदानी भाग और, और दक्षिणी पूर्वी जलोढ़ मैदानी भाग, ये तीन भागों में इसको बांटा गया। आगे जी, ये तो वन रिपोर्ट 2017 का देखना जरूरी नहीं है क्योंकि ये पुराना रिपोर्ट हो गया। यहाँ देखेंगे तो संजय गांधी जैविक उद्यान जो है ये पटना में एक सौ तिरपन एकड़ में इसका विस्तार है। गेंडा प्रजनन में एशिया का सबसे बड़ा केंद्र और विश्व में दूसरा सबसे बड़े केंद्र के रूप में विख्यात है। याद रखिएगा गेंडा प्रजनन के लिए एशिया का सबसे बड़ा केंद्र है और विश्व में दूसरा सबसे बड़ा केंद्र है गेंडा के प्रजनन के लिए संजय गांधी जैविक उद्यान। उसके बाद देखेंगे तो उद्यान को राज्य का पहला पॉलीथीन या प्लास्टिक निषेध क्षेत्र बनाया गया है ना। गोगाबिल झील, यह झील कटिहार जिले में अहमदाबाद अहमदाबाद प्रखंड में है और दो सौ सत्रह दशमलव नाइन नाइन एकड़ में फैला हुआ झील बिहार में बड़े नम भूमि क्षेत्र में एक है। कैस्पियन सागर और साइबेरियन क्षेत्र के प्रवासी पक्षी यहाँ उड़ के आती हैं। डॉल्फिन दिवस जो है पाँच अक्टूबर को मनाया जाता है। 2012 से ये प्रारंभ किया गया डॉल्फिन दिवस मनाने के लिए। अब आगे आते हैं लोग, यहाँ पर देखेंगे तो बिहार के प्रमुख जो उद्योग वगैरह उसको देखेंगे, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। बैगन, भारत बैगन एवं इंजीनियरिंग कंपनी लिमिटेड मोकामा में, बांटा इंडियन लिमिटेड मोकामा पटना में, तेल शोधक कारखाना बरौनी में, Bihar state scooters limited Fatuwa Patna में, प्लाईवुड प्लाई का जो लकड़ी का जो सामान बनता है राजी राजीपुर, ये भी पटना में ही है, ठीक है, राजीपुर प्लाईवुड उद्योग, और सॉरी नहीं हाजीपुर में, राजीपुर नहीं हाजीपुर, पटना नहीं हाजीपुर हो जाएगा, ठीक है। प्लाईवुड उद्योग कहाँ हो जाएगा? हाजीपुर में। तसर रेशम उद्योग जो है भागलपुर में, जो रेशम का एक तसर रेशम प्रकार है, इसीलिए सिल्क सिटी भी कहा जाता है। रेल इंजन का मरम्मत जो है जमालपुर में, जमालपुर मुंगेर में। रेल पहिया बनता है बेलापुर छपरा में। रेल नाइन नंबर पर दिया है रेल स्लीपर कारखाना मधेपुरा में। सीमेंट उद्योग डालमिया नगर रोहतास में। जूट उद्योग कटिहार दरभंगा में। सूती वस्त्र उद्योग जो है ये हो जाएगा गया, भागलपुर, पटना वाला क्षेत्र हो जाएगा, मुंगेर वाला क्षेत्र हो जाएगा। सिंदूर उद्योग लखीसराय में, बीड़ी उद्योग जमुई में, उर्वरक उद्योग बरौनी में, ठीक है। चमड़ा उद्योग जो है मोकामा, दीघा और गया वाला क्षेत्रों में, ठीक है। बिहार में प्रमुख चीनी मिलें हैं बगहा, हरिनगर, नरकटियागंज, मझौलिया, सासामुसा, गोपालगंज, सिंघवलिया, रीगा, हसनपुर, लौरिया और सुपौली, ये चीनी मिलें हैं। बिहार में प्रथम जो गौरतलब बिहार में प्रथम चीनी मिल जो 1840 ईस्वी में बेतिया में डचों द्वारा प्रारंभ किया गया था। याद रखिएगा ये बुक में दिया हुआ बिहार बोर्ड की किताबों में कि बिहार में सबसे पहले चीनी मिल जो है बेतिया में डचों द्वारा लगाया गया था 1840 ईस्वी में। बिहार के किशनगंज जिले में चाय की भी खेती की जाती है और बिहार में चाय वार्षिक वार्षिक उत्पादन 4000 टन होता है। उसके बाद अन्य यहाँ देखेंगे हथकरघा केंद्र देखेंगे तो भागलपुर में रेशमी और सूती कपड़े का जो है उत्पादन किया जाता है। बांका में तसर रेशम, गया में सूती कपड़े का, नालंदा में सजावटी पर्दा, नवादा में तसर रेशम, महिलाओं के पोशाक आदि बनाया जाता है। औरंगाबाद रोहतास में ऊनी कंबल और ऊनी कालीन बनाया जाता है। भभुआ में बनारसी साड़ियाँ, पूर्णिया कटिहार में जूट के थैले बनाया जाता है। पटना सिवान में सूती कपड़े। उसके बाद आ जाइए इससे हटा जाइए। बिहार में तीन प्रकार के रेशम उत्पादन किया जाता है, मलबरी, तसर और अंडी, ठीक है। तो याद रखिए बिहार में तीन प्रकार के रेशम उत्पादन किया जाता है। उसके बाद आ जाइए बिहार में बेगूसराय एकमात्र जिला है जहां अंडी का उत्पादन किया, यानी अंडी रेशम जो है ये बेगूसराय में उत्पादन किया जाता है। बिहार के पूर्णिया जिला में मारंगा में सार्वजनिक निजी साझेदारी के तहत जूट पार्क की स्थापना की गई है। तो जूट पार्क की स्थापना कहाँ की गई है? तो पूर्णिया में किया गया था, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं लोग, यहाँ पर देखेंगे लोग बिहार के पर्यटन को। बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम की स्थापना 1980 में की गई थी। बौद्ध सर्किट देखेंगे तो बौद्ध राज्य राज्य के बौद्ध सर्किट के अंतर्गत बोध गया, राजगीर, पटना, नालंदा, वैशाली आदि आता है। यानी पूछेगा बौद्ध सर्किट के अंतर्गत निम्न में से कौन सा क्षेत्र आता है, तो बोध गया भी, राजगीर भी, पटना भी, नालंदा और वैशाली। बोध गया में देखेंगे तो बोध गया पीपल जो वृक्ष है पीपल के, उसके नीचे महात्मा बुद्ध के ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। बोध गया में महाबोधि मंदिर है घूमने के लिए, अनि अनिमेष लोचन चैत्य है, बोधि वृक्ष है, चक्र चनकर्मा है, रत्नागढ़ बुद्ध की 80 फीट की ऊंची प्रतिमा है, बुद्ध कुंड है, सुजाता ग्राम, डुंगेश्वरी पहाड़ी है। चीन, म्यांमार और जापान, थाईलैंड, तिब्बत, भूटान के जो बहुत सारे लोग आते हैं वहाँ पर मठ वगैरह मंदिर बनाते हैं। वर्तमान में बोधि वृक्ष जो है मूल वृक्ष के पांचवी पीढ़ी का है। याद रखिएगा जो वहाँ पर वृक्ष जो है वो बोधि वृक्ष वो पांचवी पीढ़ी वाली बोधि वृक्ष है। राजगीर जाएंगे तो नालंदा से पंद्रह किलोमीटर दूर है और ये जो पाटलिपुत्रा की पुराने समय में जो मगध की राजधानी थी, पाटलिपुत्रा पहले मतलब पाटलिपुत्रा बाद में उदयन ना उसको राजधानी लेके आया, उससे पहले तो मगध की राजधानी तो राजगीर ही थी, इसको राजगिरी के नाम से जाना जाता था। उसके बाद आगे आ जाएंगे तो यहाँ पर देखेंगे तो लिखा हुआ कि महात्मा बुद्ध ने केवल राजगीर में कई वर्ष व्यतीत किए, बल्कि गिरिकुंड पर्वत पर राजा बिंबिसार को भी उपदेश भी दिए। ऐसा कहा जाता है कि देवदत्त द्वारा बुद्ध के घायल होने पर जीवक चिकित्सक जो कि राजगीर का ही था, इसका इलाज किया गया था। तो जीवक जो था वो राजगीर में क्या था, चिकित्सक था। यहाँ लिखा है कि जीवक बिंबिसार और अजातशत्रु के शासनकाल में एक चिकित्सक था। तो जीवक किसके किसके शासनकाल में था? तो बिंबिसार और अजातशत्रु के शासनकाल में एक चिकित्सक के रूप में था। विश्व शांति स्तूप 400 मीटर ऊंची रत्नागिरी पहाड़िया पर स्थित है। तो विश्व शांति स्तूप कहाँ है? तो एक तो 400 मीटर ऊंचा है और रत्नागिरी पहाड़ी पर स्थित है। यह स्तूप उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में बनवाया गया था और यह 120 फीट ऊंचा है, ठीक है। तो एक 400 जो मीटर ऊंची एक पहाड़ी रत्नागिरी, वहाँ पर विश्व शांति स्तूप है और इस शांति स्तूप की भी ऊंचाई है 120 फीट। नालंदा में देखेंगे तो हेंग संग जो है सातवीं शताब्दी में यहाँ शिक्षा ग्रहण करना आया था। विश्व का प्रथम आवासीय विद्यालय, यानी याद रखिएगा विश्व का प्रथम जो है हॉस्टल व्यवस्था देने वाला जो दुनिया का पहला जो विश्वविद्यालय यानी यूनिवर्सिटी था, जहाँ 2000 शिक्षक और 10,000 जो है छात्र या यानी टीचर थे 2000 और छात्र थे 10,000 यहाँ पर शिक्षा ग्रहण करते थे। उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में बौद्ध अध्ययन हेतु अंतर्राष्ट्रीय केंद्र की स्थापना की गई। पावापुरी यानी कि आपापुरी राजगीर से अड़तीस किलोमीटर दूर है। यहाँ जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर भगवान की जो महावीर जी थे वहाँ की जो उनकी मृत्यु हुई थी कहाँ में? पावापुरी में, राजगीर से अड़तीस किलोमीटर दूर है। वैशाली देखेंगे तो वैशाली जो है वर्तमान जो वैशाली गांव है, प्राचीन समय में रामायण काल में यहाँ के राजा विशाल का वर्णन मिलता है। रामायण काल में छठी शताब्दी में वज्जी और लिच्छवी के समय लोकतांत्रिक गणराज्य था, यानी छठी शताब्दी में था। यहाँ अशोक के तीसरी सदी ईसा पूर्व एक स्तंभ लेख है, इसमें शीर्ष पर सिंह की आकृति है। यह कोल्हुआ में है। आगे आते लो यहाँ पर देखेंगे तो ये देखेंगे तो ये लिखा हुआ केसरिया स्तूप की स्तूप भी वैशाली में है। प्राचीन काल में केसरिया को केसरिया को केशपुत्र कहा जाता था। यह एक गणराज्य था जिस पर राजाओं कलाओं का शासन था। माता बुद्ध के शिक्षक अलार कलाम जो है, अलार कलाम केशपुत्र से ही थे। तो याद रखिएगा केसरिया स्तूप जो है वैशाली में है और अलार कलाम जो थे वो केशपुत्र थे, जो महात्मा बुद्ध के क्या थे, महात्मा बुद्ध जी के शिक्षक थे, टीचर थे। जातक कथाओं के अनुसार महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्म में चक्रवर्ती शासक के रूप में यहाँ शासन किया था। जातक कथाओं में इनको कहा गया है।
आरंभ में केसरिया स्तूप मिट्टी का था। यह मौर्य, शुंग एवं कुषाण काल के अपने वर्तमान स्वरूप में आया और हेमसंग ने इसके विवरण में सिंह सी पोलो यानी केसरिया के रूप में इसका उल्लेख किया है। पटना देखेंगे तो पटना का प्राचीन नाम कुसुमपुर, पुष्पपुर, पाटलिपुत्र और अजीमाबाद, ये ये चारों नाम रहा। कुसुमपुर, पुष्पपुर, पुष्यपुर, पाटलिपुत्र और अजीमाबाद, और वर्तमान में पटना है, पांचों नाम है। सर्वप्रथम अजातशत्रु ने इस गंगा नदी के तट पर पाटलिपुत्र एक छोटे से किले का निर्माण करवाया और यह शहर छठी शताब्दी में पाँचवीं शताब्दी तक राजनीतिक केंद्र बना रहा। आधुनिक पटना का स्थापना जो है सोलहवीं सदी में शेर शाह सूरी द्वारा किया गया। किसके द्वारा? शेर शाह सूरी द्वारा। यहाँ पर गोलघर, बुद्ध स्मृति पार्क, शहीद स्मारक, पर्यट पत्थर की मस्जिद, शेर शाह सूरी की मस्जिद, खुदा बख्श पुस्तकालय, सदाकत आश्रम, अंगम कुआं, अगम कुआं, गांधी सेतु, तारामंडल, कुम्हार आदि, कुम्हार जो है आदि जगह जो है घूमने के लिए है। सत्रह सौ सत्तर के अकाल को देखते हुए सत्रह सौ छियासी ईस्वी में कैप्टन जॉन गास्टिन, याद रखना जॉन गास्टिन द्वारा ब्रिटिश सेना ब्रिटिश सेना के लिए एक विशाल अन्नागार का बनाया गया, जिसे आज गोल घर जानते हैं। यह अन्नागार क्या है? गोल घर। इसकी ऊंचाई जो है उनतीस मीटर है। महात्मा बुद्ध की महात्मा बुद्ध के दो सौ दो सौ पचपन दो सौ पचपनवीं यानी पच्चीस सौ चौवनवीं जन्म वर्षगांठ के अवसर पर बिहार सरकार द्वारा पटना के बुद्ध स्मृति पार्क का विकास किया गया। इस पार्क का उद्घाटन चौदहवें दलाई लामा द्वारा किया गया था। आगे चलते हैं लोग। पटना में इंदिरा गांधी विज्ञान भवन में तारामंडल अवस्थित अवस्थित है। इसमें अतिरिक्त अगम कुआं का संबंध भी मौर्य काल से ही जोड़ा जाता है। सदाकत आश्रम, जिसको बिहार विद्यापीठ एक राष्ट्रीय विश्वविद्यालय का मुख्यालय डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सेवानिवृत्त के बाद यहाँ निवास करते थे। खुदा बख्श ओरिएंटल लाइब्रेरी उन्नीस सौ ईस्वी में की गई थी, इसकी स्थापना उन्नीस सौ ईस्वी में की गई थी। और अरबी फारसी पांडुलिपि एवं राजपुत्र मुगल के चित्रकला भी यहाँ पर दुर्लभ संग्रह है। शेर शाह सूरी मस्जिद का निर्माण 1545 ईस्वी में शेर शाह सूरी द्वारा किया गया था। पत्थर के मस्जिद का जो निर्माण है जहांगीर के बेटे परवेज शाह द्वारा किया गया था, जब तक बिहार जब वो बिहार का गवर्नर था परवेज शाह। इसे सैफ खां का मस्जिद, चिम्मी घाट मस्जिद और संगी मस्जिद भी कहा जाता है। शहीद स्मारक उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में पटना सचिवालय गोलीकांड के शहीदों के लिए याद में बनाया गया था। उसके बाद आगे आ जाएंगे तो सिख परिपथ में जो शामिल है वो है तख्त श्री पटना साहेब, गुरुद्वारा गुरुद्वारा गुरु बाग पटना और गुरुद्वार के घाट यानी गाय घाट पटना जो है, और गुरुद्वार घाट, गई घाट जो, और गुरुद्वारा हंडी साहब जो ये भी जो फेमस है सिख धर्म के लिए। आगे आते हैं लोग।
22 दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को हुआ था। क्या चीज़ हुआ था तो याद रखिएगा, गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म जो है 22 दिसंबर उन्नीस उन्नीस सौ नहीं सोलह सौ छियासठ में हुआ था, ठीक है। याद रखिएगा सोलह सौ छियासठ में हुआ था, ठीक है। इन यह इस प्रकार इस प्रकार गुरु द्वारा का निर्माण महाराजा रणजीत सिंह द्वारा किया गया था। गुरु गोविंद सिंह के अतिरिक्त गुरु नानक एवं गुरु तेग बहादुर भी पटना में आए हुए थे। बाबा कोटेश्वर नाथ मंदिर महरार और दहरा नदियों के संगम गया जिला में है। यहाँ भगवान शिव का भी मंदिर है। आगे चलते हैं लोग, लास्ट पेज को देखते हैं लोग, बिहार की कला एवं संस्कृति को देखते हैं लोग। तो बिहार की वास्तुकला देखेंगे तो कुम्हरार यानी पटना में मौर्यकालीन के बहुत सारे साक्ष्य मिलते हैं। यहाँ पर अवशेष मिले, जैसे अस्सी स्तंभ मिले हैं, पत्थर के खंभे वगैरह मिले हुए हैं, राजमहल की बहुत सारी चीज़ लकड़ी के बना हुआ महल मिला है। मौर्यकालीन स्तंभ ये चार स्थानों लौरिया से मिला है, लौरिया अरेराज पश्चिमी चंपारण से, रामपुरवा पूर्वी चंपारण और बसाड़ वैशाली से मिला हुआ है। उसके बाद देखेंगे तो यहाँ लिखा है कि चुनार में धूसर बालू के पत्थर से निर्मित मिले हुए चमकीली पॉलिश भी की गई थी। बराबर की पहाड़ी जो गया में है यहाँ भी मिला हुआ आजीवक संप्रदाय का निशानी मिला हुआ। उसके बाद से उदंतपुरी, नालंदा और विक्रमशिला महावीर का भी निर्माण। सासाराम में शेरशाह का मकबरा जो है अष्टकोणीय ये भी मिला है। मूर्ति कला में देखेंगे तो पटना के दीदारगंज से यक्षी यानी यक्षिणी जो स्त्री की मूर्ति मिली है जो मौर्यकालीन थी। भागलपुर में सुल्तान सुल्तानगंज से प्राप्त बुद्ध की ताम्र मूर्ति जो पचहत्तर फीट की ऊंचाई वाला जो गुप्त काल की थी, ये वर्तमान में इंग्लैंड के बर्मिंघम संग्रहालय में रखा गया, जो कि भागलपुर के सुल्तानगंज से जो मिला हुआ था। कितनी फीट थी? पचहत्तर पचहत्तर फीट थी। ताम्र मूर्ति, तांबे की मूर्ति बनी थी बुद्ध की, जो कि गुप्त काल की थी। उसके बाद से पाल काल में जो है कांस्य की मूर्तियाँ का निर्माण, अधिकांशतः मूर्तियाँ बौद्ध मूर्तियाँ मिली हुई है। चित्रकला में देखेंगे तो पटना कलम शैली जो काफ़ी फेमस है, कंपनी शैली भी कहा जाता है पटना कलम शैली को, कंपनी शैली, इसे पुरुषों की चित्र शैली भी कहा जाता है ना। तुलिका, गिलहरी की पूंछ, ऊंट, सुअर या हिरन के बाल तथा कबूतर के कबूतर या चील के पंखों से बनाए जाते हैं। तो याद रखिएगा जो तुलिका जो है और ये गिलहरी की पूंछ यानी गिलहरी के पूंछ से ऊंट के, सुअर, हिरन आदि के बालों से कबूतर या चील के पंखों से बनाया जाता है। कला कलाकार रंग स्वयं बनाते हैं प्राकृतिक रंगों का प्रयोग करके, है ना, इसमें प्राकृतिक रंगों का प्रयोग किया जाता है, है ना। उसके बाद से दैनिक जीवन, मांगलिक पर्व और वस्तु दृश्य एवं पशु पक्षी का चित्रण कर्णज, अभरज और दांती हाथी के दांत के बीच चित्र के माध्यम से बनाते हैं। प्रमुख चित्रकार थे सेवर राम, प्रथम कलाकार कहा जाता है। हुलाल हुलास लाल पशु पक्षी चित्रण में माहिर थे। जयराम दास जो है ये स्याह कलम के माहिर थे। उसके बाद से फकीर चंद्र हो जाएगा, लाल जो है शिव लाल साहब हो जाएंगे। महिला कलाकार हम देखेंगे तो दक्षा बेबी थी, है ना, दक्षो बेबी, सोना बेबी, ईश्वरी प्रसाद वर्मा अंतिम जो थी चित्रकला महिला रूप में चित्रकार चित्रकार मधुबनी चित्रकला देखेंगे तो उन्नीस सौ चौंतीस में भूकंप के बाद मधुबनी में जिलाधिकारी विलियम जी विलियम जी आर्चर ने निरीक्षण के दौरान मधुबनी में भित्ति चित्रों को देखा, भित्ति चित्र को। उसके बाद देखेंगे तो ये पहले केवल भित्ति चित्र बनते थे और जबकि वर्तमान में कागज़ और कपड़े में भी ये चित्रकारी बनाई जाती है। चटक रंगों लाल, पीला और हरे रंग का प्रयोग किया जाता है। पद्मश्री सीता देवी, पद्मश्री भगवती, पद्मश्री गंगा देवी और महावेदी देवी सुंदरा, भारती दयाल से आदि जो चित्रकार से फेमस थी। मंजूषा शैली देखेंगे तो ये बिहुला और बिसारी की प्रेम तथा प्रेम कथा मुख्य विषय है मंजूषा शैली। इसमें सर्प चित्रकारी भी कर भी करते हैं, कहते हैं, इसे सर्प चित्रकारी भी कहते हैं। रेखा प्रधान तीन रंगों का कला है। उसके बाद देखेंगे तो बिहार लोक नाट्य देखेंगे तो विदेशिया है, भोजपुर के क्षेत्र में लोकप्रिय पुरुषों द्वारा अभिनीत जट जाटिन अविवाहित महिलाओं द्वारा अभिनीत किया जाता है, यानी अविवाहित महिलाओं द्वारा किया जाता है। जट जाटिन में जट जाटिन के वैवाहिक जीवन का प्रदर्शन किया जाता है। डोमकच देखेंगे तो घरेलू नाटक महिलाओं द्वारा किया जाता है, अक्सर शादी ब्याह में किया जाता है। समा चकेवा, समा चकेवा जो है ये भाई बहन से संबंधित है और प्रश्न प्रश्न उत्तर शैली में बालिकाओं द्वारा किया जाता है। प्रश्न उत्तर शैली में यानी क्वेश्चन वगैरह पूछा जाता है भाई बहन से, समा चकेवा। अगला कीर्तनिया, कीर्तनिया जो है ये भक्तिपूर्ण लोक लोक नाट्य है, श्री कृष्ण की लीलाओं का वर्णन किया जाता है कीर्तनिया में। बिहार का लोक नृत्य देखेंगे तो कटघोड़ कटघोड़वा नृत्य, लौंडा नाच हो जाएगा, लौंडा नृत्य, करिया झूमर नृत्य, जोगिड़ा नृत्य, पवड़िया नृत्य, घोसिया नृत्य, झिरिया नृत्य और खोलडी नृत्य, विधा विद्यापति नृत्य और झरनी नृत्य जो है ये बिहार का प्रसिद्ध नृत्य वगैरह में से फेमस है, ठीक है। तो ये हो गया, ये हो गया हम लोग का बिहार कंप्लीट यहाँ तक, ठीक है। बिहार हो गया हम लोग का कंप्लीट हो गया। और बिहार में हम लोग ने पूरा बिहार का इतिहास देखा, बिहार का भूगोल देखा, बिहार को सामान्य परिचय देखा, टोटल चीज़ें बिहार के बारे में देख लिए। उम्मीद कर रहा हूँ कि बिहार का जो टॉपिक है आप सभी को बेहतर लगा होगा। और एक और जो वीडियो आएगा आप लोग का बिहार से रिलेटेड एमसीक्यू, जिसमें टोटल एमसीक्यू रहेगा बिहार का भूगोल, बिहार का इतिहास और बिहार का सामान्य परिचय से लेकर, जैसे ये थ्योरी क्लास है उसी तरह का एक एमसीक्यू आएगा, बहुत ही डिटेल में आएगा, प्रत्येक टॉपिक को टच किया गया रहेगा। बीपीएससी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जितना भी पूछेगा सारे चीज़ आएगा, तो वो जी वो चीज़ें भी आप देखना ना भूलिएगा। उम्मीद कर रहा हूँ कि ये चीज़ें कंटिन्यू देख रहे हैं तो आपके एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा फायदा होने वाला, खासकर वन टू फाइव वालों के लिए इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आप लोगों को हूबहू देखने के लिए मिलेंगे। बाकी सारी एग्जाम में तीन से चार क्वेश्चन जो है इस टॉपिक से आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। उम्मीद कर रहा हूँ वीडियो आपको बेहतर लगा हो। फिर किसी दूसरे क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत।